Hello guys, what's up? I hope you are doing fine. This is me Mir Waheed and today I am going to teach you the remaining part of climate. So कल जो भी हमने पढ़ा उससे आगे हम चलेंगे आज, ठीक है। I am presenting this lecture series through Triple S, one of the best platform for free education, having more than 1,26,000 subscribers. तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, <coughs> सब्सक्राइब करो और लाइक भी करो चैनल को, राइट। तो सबसे पहले जो मैं आपको बताने वाला हूँ, एक सेकंड रुको आप। सबसे पहले जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो है ये रैंक फिफ्थ वाला जो है, इसका नाम है सागर साफिया, इसका नाम है बालकृष्णा साफिया, ओपन मेरिट में आया है, हंड्रेड परसेंटाइल है इसके बराबर। ये भी हमसे पढ़ चुका है, TRIPLE S पे पढ़ चुका है ये, इसकी फिफ्थ रैंक। इसमें बहुत सारे बच्चे हैं, लेकिन जो जो अभी कांटेक्ट कर पा रहे हैं वो कांटेक्ट कर रहा है। इसमें से दो नाइन्थ रैंक ने कांटेक्ट किया और फिफ्थ रैंक जो है इसने भी कांटेक्ट किया, इसको भी बहुत हेल्प हुई है। ये देखो इसने मैसेज भी फॉरवर्ड किया हुआ है। Thank you Sumit sir, may your efforts to liberate educate reach its fruitful conclusion, still many miles to go. ये इसका ये इसका आ, कौन सी रैंक है, फिफ्थ रैंक वाला है ये, यहाँ पर नज़र नहीं आएगा आपको। हाँ ये है, ये है, ये वाला बंदा जो है रैंक फिफ्थ वाला है। तो I hope आप भी रैंक लेकर लेकर आओगे इस साल फाइनेंस अकाउंट्स, इसमें फाइनेंस में। तो हम चाहते हैं कि आपकी रैंक आ जाए, पहले टॉप हंड्रेड्स में से कम से कम चालीस पचास रैंक लेकर आओ, बाकी फिर देखते हैं क्या होगा। लेकिन इंशाल्लाह जो मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग लेकर आओगे, आप लोग अच्छे तरीके से मेहनत कर रहे हो, ठीक है। परसेंटाइल देखो हंड्रेड परसेंटाइल है बराबर, खुद देखो पढ़ाई क्या चल रही है बच्चों की, ठीक। तो let's move to the slide, ठीक है। ये आपको आया होगा समझ। तो कल जो मैंने आपको बताया था सन का मूवमेंट करना, जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से लेकर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न तक सन मूव करता है, एक इक्वेटर होता है, फिर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न होता है, कैंसर होता है, फिर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न होता है। वो मुझे एक्चुअली समझाना था सन के मूवमेंट की वजह से, सन कैसे मूव करता है एक ट्रॉपिक से दूसरी ट्रॉपिक। वहां पर आपको मैंने डेट बोला आपको, लेकिन वो डेट जो है वो गलत डेट है, उसमें से क्वेश्चन आपको नहीं आएगा, आपको नहीं आएगा। ये बताओ कि आ, क्या बोलते हैं समर सॉलिस्टिस कौन सा है, इक्विनॉक्सिस कौन सा है, या ट्वेंटी वन जून को सन कहाँ पर होगा, क्योंकि वो आपके सिलेबस में नहीं है, इसलिए आ रही बात समझ। अगर वो होता तो नहीं तो मुझे वो पहले करवाना था, वो बेसिक इंट्रोडक्शन टू ज्योग्राफी आ जाता है, अर्थ के रिलेटेड आ रहा है, तो आपको वो सिलेबस में है नहीं, तो उससे आपको क्वेश्चन नहीं बनेगा, एफ ए में क्वेश्चन नहीं बनेगा क्योंकि सिलेबस में नहीं है आपके वो, नहीं तो वो पहला ही टॉपिक बन जाता है आपके सिलेबस का। मैंने वो उसका पेज भी लाया है, वो एक्चुअली यहाँ पर उस टॉपिक का नाम होता है varying lengths of day and night, day और नाइट कैसे बनते हैं, ठीक है। तो क्लाइमेट, कल हम क्लाइमेट पढ़ रहे थे, क्लाइमेट में हमें सिर्फ फैक्टर ही बोलना था कि सन किस तरीके से क्या करता है, एक जगह से दूसरी जगह मूव करता है, मतलब एक जैसे tropic of Cancer, tropic of Capricorn, ठीक है। तो ये आपको क्वेश्चन नहीं आएगा एग्जाम में, बट स्टिल आपको पता होना चाहिए, क्या पता बाकी एग्जाम में जो होंगे उसमें से ये सिलेबस में दिया होगा, बट इसमें तो फाइनेंस में तो नहीं आएगा क्योंकि सिलेबस में नहीं है, सिलेबस में फाइनेंस में दिया है क्लाइमेट क्या होता है, ठीक। अब यहाँ पर समझो, मुझे बस सिर्फ आपको सर्कल ही समझाना था। ये हो गया अर्थ, ये हो गया इक्वेटर, याद रखो हमेशा जीरो डिग्री पे। ऊपर आएंगे तो ऊपर हो गया twenty three and half, twenty three point thirty, twenty three degree thirty minutes लिखो या ट्वेंटी थ्री एंड हाफ लिखो, ठीक है, <clears throat> मिनट्स लिखना है इसको, ठीक है। ये हो गया twenty three and half degree south हो गया। ध्यान से समझो इसको, एक मिनट लगेगा बोलने में। ये हो गया। अब सन यहाँ पर होता है, एक सेकंड, सन इक्वेटर पे भी होता है, सन जो होता है ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पे भी, कैंसर पे भी होता है, सन ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पे भी, इन तीन लोकेशंस पे। इतना आपको याद रखना है, कॉन्सेप्ट ये याद रखना है, सन जो होता है साल में दो बार इक्वेटर पे होता है, एक बार वो पहुंच जाता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे और एक बार वो पहुंच जाता है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पे। बस इतना आपको याद रखना है। अब किस डेट को कब पहुंच जाता है ये एक फैक्चुअल है, आपको याद रखना है। देखो मैं देखता हूं इस स्क्रीन के ऊपर 21 मार्च और 21 सितंबर को, या आप 22 सितंबर की है तो 22 सितंबर भी बोल सकते, कुछ बुक्स ऐसे लिखते हैं, कुछ बुक्स 22 दिसंबर की बात करते हैं, मतलब 21, क्योंकि साल में 365 डेज होते हैं, या तो वो ऐड कर लेते हैं सितंबर के साथ, वो 22 सितंबर कर लेते हैं, या तो वो ऐड कर लेते हैं वो दिसंबर के साथ 22 दिसंबर बना देते हैं। ये आपका अपनी मर्जी, बुक्स के हिसाब से वेरी करता है। फिलहाल आप इतना याद रखो, 21 मार्च, मैं लिखता हूँ 21 मार्च और 21 सितंबर को सन जो होता है वो इक्वेटर पे होता है। बस इतना आपको याद रखना हो गया 21। अभी इसका मतलब क्या चल रहा है, अभी अप्रैल चल रहा है। अब देखते हैं फिर, ठहरो एक मिनट, 21 जून को सन कहाँ पर होता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे। इसका मतलब 21 जून को इसके ऊपर होता है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पे ऊपर होता है, ठीक है। इसका मतलब अभी चल रहा है मार्च अप्रैल 24, इसका मतलब वो नॉर्दर्न, अभी सन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आ चुका है। ये पॉइंट आपको याद रखना, अभी सन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आ चुका है, इसलिए यहाँ पर दिन जो है बड़ा देखने को मिल रहा है, दिन ब दिन दिन बड़ा बड़ा हो जाएगा। कब तक हो जाएगा बड़ा, आपको बोला 21 जून तक। 21 जून का सबसे बड़ा <clears throat> दिन देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी सन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, क्योंकि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में कब से वो मूव करना शुरू करेगा, 21 जून से। जो ही 21 जून से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से आएगा, वापस आ जाएगा 21 कहाँ तक, तो जहाँ पर आ जाएगा ट्रॉपिक ऑफ इक्वेटर पे आ जाएगा। ट्रॉपिक 21 जून को ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से लेकर कहाँ पर आएगा, इक्वेटर पे आएगा। और इक्वेटर पे उस टाइम क्या होगा, तीन मंथ बाद आपको बोला 21 सितंबर होगा, ठीक है। तो 21 सितंबर के बाद कहाँ आ जाएगा, साउदर्न हेमिस्फीयर में आ जाएगा। और कहाँ पर पहुंच जाएगा, आपको बोला ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। और यहाँ पर क्या होगा, आपको बोलना है यहाँ पर होगा उस टाइम 22 दिसंबर होगा। यहाँ पर फिर से वापस करना शुरू कर देगा इस तरीके से। बस ये तीन लोकेशन तो आपको याद रखना है। यहाँ पर वो वो याद मत रखो कि पेरीहीलियन एपीहीलियन वो एक अलग चीज़, वो छोड़ो, ठीक है। यहाँ पर हमें सिर्फ ये क्लाइमेट के हिसाब से ये बोलना है कि सन की मूवमेंट किसके हिसाब से, Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn, Tropic of क्या बोलते हैं इक्वेटर के हिसाब से, क्योंकि अगर जब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में होता है तो यहाँ का लैंड जो होता है वार्म होता है समर के टाइम पे, ठीक है, तो उसका इफेक्ट क्या पड़ता है क्लाइमेट के ऊपर। आई होप ये बात आपको समझ आई होगी। मैं ये भी आपको सेंड करूंगा, क्या बोलते हैं ये पेज भी, तो आप इस पर देख लेना। बस ये मैंने आपको बता दिया, इसमें से क्वेश्चन आपको नहीं आएगा, नहीं क्वेश्चन नहीं आएगा, सिलेबस में नहीं है आपके सिलेबस में। चलो तो इस पर टाइम आप वेस्ट नहीं करना कि इस पर क्वेश्चन आ जाएगा, इस पर क्वेश्चन देगा, देगा ही नहीं, सिलेबस में नहीं है इसलिए, ठीक है। हाँ क्लाइमेट मैंने बोला था डिफरेंस क्या होता है क्लाइमेट का, लैटिट्यूड ऑल्टीट्यूड का वेरिएशन भी बोला था मैंने। देखो मैंने क्या बोला था, मैंने आपको बताया था, थोड़ा सा एक मिनट का रिवाइज अगर कर लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट आपको नोट्स पे क्या लिखना, व्हाट इज क्लाइमेट, क्लाइमेट क्या है, ठीक है, क्लाइमेट क्या है। उसके बाद मैंने बोला आपको वेदर क्या होता है, ये भी मैंने आपको बोला। उसके बाद मैंने बोला what are the factors responsible for climate of India, उसमें मैंने बोला था आपको ऑल्टीट्यूड, मैंने बोला आपको लैटिट्यूड, आपको मैंने बोला रिलीफ, आपको बोला, ठीक है। इस रिलीफ के, इस रिलीफ में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, वो है ओरोग्राफिक रेनफॉल। ओरोग्राफिक रेनफॉल जो माउंटेन बैरियर्स की वजह से रेनफॉल होता है, मैंने आपको बताया था। उसके बाद जेट स्ट्रीम्स के बारे में बताया था, ये कहाँ से आती है। उसके बाद मैंने बोला था आपको ट्रेड विंड्स के बारे में आइडिया दिया था मैंने। यहाँ पर मैंने ट्रेड विंड्स आपको अच्छे से नहीं पढ़ाया। अब आप ये नहीं बोला कि सर आपने ट्रेड विंड्स एक्सप्लेन नहीं किया अच्छे से, थोड़ा सा बेसिक्स मैंने उसको बता दिया किस तरीके से क्या होती है ट्रेड विंड्स, किस किस जोन में किस तरीके से होता है। ट्रेड विंड्स एक्चुअली क्लाइमेटोलॉजी का एक अलग चैप्टर है, उसको बोला जाता है विंड सिस्टम। तो उस विंड सिस्टम को ही दो घंटे लगेंगे पढ़ने में, तो यहाँ पर हमें पढ़ना नहीं है, हमें सिर्फ एसएसबी के पॉइंट ऑफ व्यू से इस तरीके से पढ़ना है, क्योंकि अगर हम ट्रेड विंड्स पढ़ेंगे वो बन जाता है वर्ल्ड वर्ल्ड क्लाइमेट के हिसाब से, लेकिन हम पढ़ रहे हैं इंडिया का क्लाइमेट, आपके सिलेबस में दिया गया इंडिया के क्लाइमेट में क्या इफेक्ट पड़ता है। जेट स्ट्रीम्स आपको बोला, वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस के बारे में आपको बताया, ये आपके की पॉइंट जो है आपको याद रखना है, बस इनमें से आपका क्वेश्चन आपका बन जाएगा। और ये भी मैंने बोला था with increase in high temperature क्या होता है, आपको बोला with increase in high temperature reduce हो जाता है, ठीक है, टेम्परेचर रिड्यूस, इसके बहुत सारे टर्म्स बोलते हैं, लैप्स रेट भी बोला जाता है इसको, इन्वायरमेंटल लैप्स रेट बोला जाता है। जब मैं बताऊंगा आपको एटमॉस्फेयर पढ़ाऊंगा वहां पर मुझे एक्सप्लेन करना पड़ेगा, एटमॉस्फेयर मुझे आपको पढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि क्लाइमेट का पार्ट जो है दैट्स एटमॉस्फेयर, तो एटमॉस्फेयर मुझे पढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। <clears throat> लैटिट्यूड ये हो गया। कोल्ड सिस्टम मैंने आपको बताया था, डिस्टेंस फ्रॉम सी भी मैंने बोला था कि सी का क्या इफेक्ट रहता है किनके ऊपर, एक सेंट्रल, एक, एक इंटीरियर ऑफ इंडिया होता है, एक होता है इंटीरियर ऑफ इंडिया, इंडिया का इंटीरियर, और दूसरा क्या होता है कोस्टल रीजन। ये हो गया इंडिया, ये इंडिया का इंटीरियर हो गया, ये हो गया कोस्टल रीजन्स। इस सी की वजह से कोस्ट पे क्या इफेक्ट रहता है, ठीक है, मॉडरेटिंग इफेक्ट होता है समर में भी और विंटर में भी। विंटर में सेंट्रल इंडिया में क्या होता है, विंटर में होता है एक्सट्रीम कोल्ड, समर में क्या होता है एक्सट्रीम वार्म। लेकिन वही अगर देखेंगे हम कोस्ट के ऊपर क्या रहता है, आपको बोलना है सर कोस्ट पे मॉडरेट टेम्परेचर रहता है because of the influence of the sea. Question पूछा जाएगा the coastal region remaining remains moderate, shows moderate climate या have moderate climate, what what is the important, what are the important reasons. आपको बोलना distance from the sun sea जो है ये इंपॉर्टेंट रीजन। रिलीफ में भी मैंने आपको बताया है। विंटर क्लाइमेट मैंने आपको बताया, कोल्ड विंड्स की बताया था मैंने, जेट स्ट्रीम्स के बारे में मैंने आपको बताया, हाई अल्टीट्यूड विंड्स होती है, ये वेस्टवर्ड विंड्स याद रखना, वेस्टवर्ड विंड्स होती है और ट्रोपोस्फीयर की बात की जा रही है। लेकिन जब मैं वापस अभी फिर जब मैं बात बात करूंगा साउथ इंडिया की बात करूंगा, वहां पर मैं देखूंगा ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम्स। याद रखना नॉर्थ इंडिया में, नॉर्थ इंडिया में अगर मैं पूरा इंडिया बना रहा हूँ, ये पूरा इंडिया बना, नॉर्थ इंडिया में ईस्ट वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम्स आती है, वेस्ट से आती है। और जब मैं आपको साउथ इंडिया पढ़ाऊंगा वहाँ पर मुझे ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम्स की बात करेंगे। आगे हम देखते हैं, अभी <clears throat> ये बेसिक सी था साइक्लोनिक डिस्टर्बेंस, अब ये भी हम देखेंगे साइक्लोन होता क्या क्या नहीं होता, ये सब कुछ जानेंगे। आज जो हम जानेंगे दैट इज द जो डिस्टर्बेंस जो होते हैं, याद रखो डिस्टर्बेंस जो होते हैं कौन से वाले, सॉरी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का क्या इम्पैक्ट रहता है जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जो हम क्या करते हैं क्रॉप्स बनाते हैं, जो खरीफ क्रॉप्स है उसके लिए वेस्टर्न डिस्टर्बेंस इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले मैं एक आइडिया देता हूँ साइक्लोन के बारे में, ध्यान से समझो साइक्लोन का मतलब क्या होता है। देखो क्या होता है, ध्यान से, मैंने हमेशा बोला आपको विंड कहाँ से कहाँ मूव करते हैं, आपको पता है विंड्स हमेशा मूव करती है from a region of high pressure to a region of low pressure, ये सबको पता है, ये आपको जहन में रखना है। अब देखो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैंने लो प्रेशर बना लिया, बना लिया, ठीक है, इसको मैं सर्कल बनाता हूँ, ये ऐसे हो गया। देखो होता क्या है, विंड्स यहाँ से आती है, यहाँ से भी विंड आ जाएगी, यहाँ से भी विंड आ जाएगी, यहाँ से भी विंड आ जाएगी, हर साइड से विंड्स आ जाएगी ना। लेकिन मैं चार डायरेक्शन में आपको विंड दिखाऊंगा, सिर्फ चार, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, क्योंकि यहाँ से भी विंड्स आती है, यहाँ से भी, यहाँ से भी, यहाँ से भी, कहाँ चले जाएंगे? ये हाई प्रेशर रीजन से विंड्स आ जाती है और लो प्रेशर को गेयर कर लेते हैं, लो प्रेशर की जगह चले जाते हैं जहाँ पर वैकेंसी देखने को मिल रहा है। ये आपको पता है, परसों वाला लेक्चर याद करो, वही आप देखो। इसका मतलब अगर किसी जगह लो प्रेशर होता है तो हर जगह से क्या करता है, विंड आने की कोशिश करता है और इसको इस इसकी जगह ले लेते हैं इस लो प्रेशर की। अगर ईस्ट से, अगर साउथ से विंड आती है तो विंड ऐसे चली जाएगी, ईस्ट से विंड आ जाएगी विंड ऐसे चले जाएगी, सॉरी ईस्ट से विंड आ जाएगी तो विंड की डायरेक्शन ये होगी, वेस्ट से आ जाएगी तो ये डायरेक्शन होगी, और साउथ से नॉर्थ से आ जाएगी तो इस डायरेक्शन होगी। ध्यान से समझना। लेकिन होता है क्या, अगर मैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में हूँ, अगर मैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की विंड की बात करूँ, मतलब इक्वेटर से ऊपर ऊपर, तो ये विंड क्या करता है, मैं दिखा दूं आपको, ये विंड क्या करता है, ये मूव करना शुरू कर देता है राइट वर्ड डायरेक्शन, याद रखो राइट वर्ड डायरेक्शन में मूव करना शुरू कर देता है। इसका मतलब ये हो गया राइट वर्ड, दिखाया मैंने, ये एक्चुअली इसको ऐसे स्ट्रेट जाना था, लेकिन ये कहाँ चला जाता है, ये राइट वर्ड चला जाता है, फिर आखिरकार मिल जाता है लो प्रेशर पे। इसी तरीके से कौन सा वाला है जो यहाँ से आ जाती है, ये वाली विंड जो आती है, ये भी क्या करता है, ये राइट वर्ड टिल्ट करता है, राइट वर्ड मूव करने से कहाँ चला जाता है, लो प्रेशर पे आ जाता है। आगे इस तरीके से ध्यान से आप समझो। उसके बाद मैं किसकी बात करूँ, इस विंड की बात करूँ, ये विंड इस तरीके से आती है और यहाँ पर राइट वर्ड टिल्ट करता है और कहाँ चला जाता है, इस तरीके से आ जाता है। उसके बाद वो ऊपर वाली विंड जो मैंने दिखा, ये वाली विंड जो, ये वाली विंड जो होती है, ये वाली, ये जो है, ये क्या करता है, ये इस तरीके से आकर यहाँ पर आ जाता है। अगर आप देखोगे <clears throat> इसका देखो <clears throat> एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन देखो, एंटी क्लॉकवाइज मतलब जो क्लॉक होते हैं ना उसके अपोज डायरेक्शन में मूवमेंट देखो, देखो यहाँ पर भी एंटी क्लॉकवाइज, यहाँ पर भी एंटी क्लॉकवाइज, यहाँ पर भी एंटी क्लॉकवाइज, यहाँ पर भी एंटी क्लॉकवाइज। अगर आप देखोगे इसी को बोला जाता है साइक्लोन, और यही जो है रोटेट करता जा रहा है, रोटेट करता जा रहा है। आई होप साइक्लोन आपको समझ आया है। आपको बोलना है साइक्लोन होता है क्या है, आपको बोलना है जब लो प्रेशर इनसाइड होता है और हाई प्रेशर आउटसाइड होता है, ठीक है। और क्या होता है, जो विंड्स आती है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में वो राइट वो टिल्ट करते हैं। राइट वो टिल्ट इसलिए करते हैं because of the Coriolis force. एक फोर्स होता है जो विंड्स के ऊपर लगता है जिसको बोला जाता है कोरियोलिस फोर्स। वो किसकी वजह से होता है, आपको बोलना है सर वो because of the earth की मूवमेंट की वजह से होता है। और क्या हो जाता है, ये इस लो प्रेशर को क्या कर लेते हैं, कवर कर लेते हैं। लो प्रेशर में ये विंड चली जाती है और इनके डायरेक्शन जो होते हैं एंटी क्लॉकवाइज, इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से, और इसको साइक्लोन का नाम बोला जाता है। I hope ये आपको समझ आया है, ठीक है। साइक्लोन समझ में आया? क्वेश्चन अगर आएगा साइक्लोन में क्या होता है, आपको बोलना लो प्रेशर इनसाइड होता है, बस इतना आपको कीवर्ड इसमें लो प्रेशर इनसाइड मतलब हाई प्रेशर आउटसाइड, तो विंड्स हाई से लो चली जाती है, ये आपको याद रखना है। <clears throat> ये कहाँ पर है? <clears throat> ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। लेकिन अगर आप यही चीज देखोगे साउदर्न हेमिस्फीयर में, साउदर्न हेमिस्फीयर फिर से लो प्रेशर यहाँ पर साउदर्न हेमिस्फीयर में दिखा दूं आपको, फिर से लो प्रेशर सेंटर पे है, ठीक है। हर हर एक विंड आ जाएगी, मतलब यहाँ से भी विंड आ जाएगी, यहाँ से भी विंड आ जाएगी, यहाँ से भी विंड आ जाएगी, यहाँ से भी विंड आ जाएगी। और ये विंड्स क्या करती है, ये विंड्स मूव करना शुरू कर, और ये क्या करेंगे अब, ये विंड्स रोटेट करना शुरू करेंगे, ठीक है। ये स्ट्रेट नहीं जाएंगे, ये रोटेट करना शुरू करेंगे। अब बोलोगे आप ये किस तरह शिफ्ट करेंगे, आपको बोलना है ये लेफ्ट वर्ड की तरफ शिफ्ट। अगर विंड इस तरीके से मूव करते हैं तो लेफ्ट वर्ड इसका क्या है, ये वाला है, तो ये यहाँ से आकर यहाँ पर आ जाएगा। अगर ये विंड है ये इस तरीके से आना चाहिए, लेकिन ये आ जाता है और इस तरीके से आ जाता है। अगर ये विंड है ये जाना चाहिए स्ट्रेट, लेकिन ये जाके कहाँ पर चला जाता है, ऐसे चला जाता है। अगर ये विंड है ये चलना चाहिए था स्ट्रेट, लेकिन ये क्या करता है, ये वेस्ट की तरफ चला जाता है, ऐसे मूव करता है। आप देखो ये क्या होता है, ये क्लॉकवाइज होते हैं। इसका मतलब अगर आप साइक्लोन देखोगे, साइक्लोन जो होता है क्लॉकवाइज मूवमेंट देखने को मिलेगा साउदर्न हेमिस्फीयर में, और एंटी क्लॉकवाइज देखने को मिलेगा कहाँ पर, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। जब आप इस साइक्लोन को ऊपर से देखते हो, ऊपर से, ऊपर से, ऊपर से अपना फेस लाते हो, आई से देखते हो, ठीक है, तो आप इसको स्क्रीन पे देख सकते हो, ये एंटी क्लॉकवाइज हो गया। I hope यहाँ पर ये बात आपको समझ आ रही होगी। इसका मूवमेंट एंटी क्लॉकवाइज होता है, लो प्रेशर इनसाइड होता है। साउदर्न और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आपको साइक्लोन, इसी को साइक्लोन बोलते हैं। और आपने देखा होगा ऐसे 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 होता है एक्चुअली, ये ऐसे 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 ऊपर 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 जाके बढ़ जाता है, ठीक है। पहले ऐसे होता है जहाँ पर ओरिजिन होता है, फिर ऐसे बढ़ जाता है, बढ़ जाता है, बढ़ जाता है, ऐसे ऊपर ऊपर आके, इसको साइक्लोन का नाम बोला जाता है। I hope ये बात तो आपको समझ आई है, समझना जरूरी था साइक्लोन। समर सीजन की बात करेंगे, समर सीजन में थोड़ा सा तेज चलूंगा क्योंकि मैंने ऑलरेडी आपको परसों बताया हुआ है समर सीजन में कौन कौन से की पॉइंट है जो आपको याद रखना है एग्जामिनेशन के लिए। At the start of the summer the wind circulation reverses in both at the surface and the atmospheric level. जब समर स्टार्ट होता है विंड सर्कुलेशन क्या करते हैं, विंड सर्कुलेशन रिवर्स होना शुरू होती है सरफेस पे भी और ट्रॉपिकल लेवल पे भी। मतलब सरफेस का मतलब क्या होता है, सरफेस का मतलब अर्थ का सरफेस होता है और अर्थ के ऊपर जो होता है एटमॉस्फेयर होता है, मतलब ये पोर्शन जो होता है, ये वाला पोर्शन जो होता है ये ट्रोपोस्फीयर बन गया। और यहाँ पर भी क्या होता है, विंड्स की डायरेक्शन क्या होती है, रिवर्स होना शुरू हो जाती है। ये आपको याद रखना है समर के सीजन में। अभी बताता हूँ क्या होता है आगे आगे।
The inter tropical convergence zone I T C Z जिसको बोला जाता है, which is at a low pressure trough in which the north eastern and south eastern trade winds converge. याद रखना क्या होता है, एक <clears throat> साउदर्न समर, समर सीजन में क्या होता है, समर, हाँ समर सीजन में क्या होता है, एक जोन होता है जिसको बोलता है I T C Z, वो एक लो प्रेशर जोन होता है जिसको नाम दिया जाता है लो प्रेशर ट्रफ, जो जहां पर क्या होते हैं नॉर्थ ईस्ट और साउथ ईस्ट विंड्स क्या होती है कन्वर्ज हो जाते हैं, मिल जाती है यहाँ पर, कहाँ पर, इस इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जन जोन के ऊपर, ठीक है। यहाँ पर एक और पॉइंट है, it shifts northwards with the apparent movement of the sun and lies south Himalayas parallel to it. मैंने अभी आपको बोला कि क्या होता है समर में, सन कहाँ चला जाता है, सन इक्वेटर से चला जाता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के आसपास, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर। तो that means जब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में सन होता है तो इसकी वजह से क्या होता है, जो हमारे पास I T C Z कहाँ पर होता है, साउदर्न हेमिस्फीयर में I T C Z होता है, या आप इक्वेटर पे बोलोगे I T C Z होता है। जब सन ही शिफ्ट होता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में तो I T C Z भी क्या करता है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर ये कहाँ पर शिफ्ट कर लेता है, ये शिफ्ट कर लेता है कहाँ पर, parallel to the Himalaya, south of Himalayas, ये उसके पैरेलल रहता है। और फिर जो भी विंड्स आ जाती है, ध्यान से समझो, जो भी फिर कौन कौन सी विंड्स आ जाती है ध्यान से समझिए। अगर मैंने I T C Z बनाया, ये वाली लाइन I T C Z की लाइन है, ये वाली लाइन I T C Z की है, जो विंड्स आ जाती है कहाँ से, एक तो साउथ ईस्ट विंड्स जो आती है <clears throat> साउथ ईस्ट, ठीक है, साउथ ईस्ट ये वाली विंड्स, इस विंड्स की बात की जा रही है, साउथ ईस्ट वाली विंड्स ये होती है ऐसे से, साउथ ईस्ट विंड जो होती है और नॉर्थ ईस्ट विंड जो होती है, इसका मतलब नॉर्थ ईस्ट विंड्स कौन सी होगी, ये वाली विंड्स होगी, ठीक है। साउथ ईस्ट और नॉर्थ ईस्ट विंड जो होती है ये क्या करती है, ये यहाँ आकर इस I T C Z पे कन्वर्ज हो जाते हैं। क्वेश्चन पूछा जाएगा कौन सी विंड्स I T C Z पे कन्वर्ज होती है, आपको बोलना है सर I T C Z पे एक तो साउथ ईस्ट वाली विंड्स और दूसरा नॉर्थ ईस्ट वाली विंड्स जो होती है ये कन्वर्ज हो जाती है। ईस्ट, सिर्फ ईस्ट वाली विंड्स कहाँ पर कन्वर्ज होते हैं, I T C Z. अभी I T C Z northern hemisphere पे कैसे आया, आपको बोलना है सर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आया because of the movement of the sun की वजह से, क्योंकि क्या समर में क्या होता है, सन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में होता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे होता है, ये आपको याद रखना है। एक एक पॉइंट यहाँ पर एमसीक्यू है, It shifts northwards with the apparent movement of the sun and lies south of Himalayas and parallel to it. पूछा जाएगा कि समर में I T C Z कहाँ पर होता है, आपको बोलना है ये पैरेलल होता है हिमालय के, पैरेलल होता है इसके साउथ, साउथ ऑफ हिमालय के पैरेलल होता है। उसके बाद in the southern part of peninsula, peninsula मतलब इंडियन पेनिनसुलर की बात कर रहे हैं, easterly jet streams flow which steers the tropical cyclone and depressions into India. इसकी वजह से क्या आते हैं, ट्रॉपिकल साइक्लोन्स आते हैं। डेफिनेटली इंडिया में ट्रॉपिकल साइक्लोन्स आ जाएंगे क्योंकि इंडिया जो है ट्रॉपिकल रीजन्स में देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर साउदर्न पेनिनसुलर में क्या होता है, पेनिनसुलर पार्ट ऑफ इंडिया में क्या होता है, वहां पर कौन सी जेट स्ट्रीम्स आती है, आपको बोला है सर ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम्स आती है। इसमें कंफ्यूज नहीं होना एग्जाम में अगर एमसीक्यू करोगे। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की, सॉरी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की बात करेंगे, इसकी नॉर्थ इंडिया की बात करेंगे तो आपको बोलना है सर वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम्स आ रही थी, जो मैंने कल बताया था वो कोल्ड विंड्स। लेकिन साउदर्न हेमिस्फीयर इसकी साउथ इंडिया की बात करेंगे मतलब पेनिनसुलर इंडिया की बात करेंगे, आपको बोलना है सर ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम्स आती है, ये आपको याद रखना है यहाँ पर। जो जो रेस्पॉन्सिबल किसके लिए है, ट्रॉपिकल साइक्लोन्स के लिए। क्वेश्चन आएगा क्या ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम्स है या या westerly jet streams tropical cyclones के लिए रिस्पॉन्सिबल, आपको बोलना है ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम्स जो है वो रिस्पॉन्सिबल है ट्रॉपिकल साइक्लोन्स के लिए, ये आपको याद रखना है। Easterly jet streams tropical cyclone, इनको साइक्लोन्स बोलो या डिप्रेशंस बोलो, अरे बात में साइक्लोन्स बोलो या डिप्रेशंस बोलो, ऐसे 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 आप देख सकते हो इस तरीके से साइक्लोन बनता है। क्योंकि ये अगर आप देखोगे ये एक्चुअली पानी के अंदर इस तरीके से हो जाते हैं, ये आपने देखा होगा, आपने न्यूज़ में भी देखा होगा साइक्लोन। आज नेट पे ही चेक करना कि साइक्लोन किस तरीके से होता है, आपको पूरा पता चलेगा, ठीक है। अब यहाँ पर मैं दिखाता हूँ आपको, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये आपको देखो यहाँ पर ट्रॉपिकल से इंडिया जो ट्रॉपिकल यहाँ पर इस रीजन में आपको देखने को मिलेगा कौन सा वाला, आप इस तरीके से साइक्लोन इस तरीके से आप, आप देख सकते हैं, ऐसे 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 ऐसे, आ रही बात समझ। तो ये कहाँ क्या कहाँ पर आपको बोलना है साउथ पेनिनसुलर पे, और क्या होता है किसकी वजह से होता है आपको बोलना है जो वेस्टर्ली ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम्स आ जाते हैं, ईस्ट से जेट स्ट्रीम्स आ जाते हैं, उनकी वजह से देखने को मिल रहा है। I hope ये बात तो आपको पूरी समझ में आई होगी। अभी हम साउथ का क्लाइमेट जो हम पढ़ रहे हैं, ठीक है, आगे देखते हैं, ठीक है। अब जो है इंडिया का मानसून जो है ये हम अब डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे, इसका मैकेनिज्म समझिए। परसों मैंने एक आइडिया दिया था आपको, अब आप मैं तेज चलूंगा, मैंने उसी दिन बोला आपको कि मैं फास्ट चलूंगा, अदरवाइज इसको नहीं तो टाइम लगेगा। इंडियन मानसून की बात करेंगे, based on different parameters like temperature, precipitation, humidity etcetera, the planet is divided into different climatic regions, equatorial climate and Siberian climate. एक सेकंड, हाँ ठीक है। डिफरेंट देखो, डिफरेंट पैटर्न्स हमें पैरामीटर्स देखने को मिल रहा है। फॉर एग्जांपल टेम्परेचर के टेम्परेचर देखना पड़ता है, प्रिसेप्टेशन कितनी हो रही है, मतलब प्रिसेप्टेशन याद रखना, प्रिसेप्टेशन में रेन भी होता है, प्रिसेप्टेशन में स्नो भी होता है। ये टाइप्स ऑफ प्रिसेप्टेशन जब आप पढ़ोगे तो वहां पर ह्यूमिडिटी की बात करेंगे, ड्राई है, ड्राई है, ह्यूमिड है, ठीक है। At the planet is, planet को डिवाइड किया गया, प्लेनेट मतलब पूरे अर्थ प्लेनेट की बात कर रहा है, को डिवाइड किया गया है डिफरेंट क्लाइमेटिक रीजन्स में। एक इक्वेटोरियल क्लाइमेट होता है, साइबेरियन क्लाइमेट होता है, आपको पता ही है अगर आपने क्लाइमेटिक रीजन्स पढ़ा होगा तो वहां पर इक्वेटोरियल क्लाइमेट होता है, साइबेरियन क्लाइमेट होता है, ट्रॉपिकल होता है, सब ट्रॉपिकल होता है, ठीक है। ये सभी क्लाइमेट्स इन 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 पैटर्न्स इन इन पैरामीटर्स के बेसिस पे क्लाइमेट्स को डिवाइड किया गया। जब हम लास्ट पे पढ़ेंगे, हमें एक क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं कोपन्स क्लासिफिकेशन, क्योंकि कोपन्स क्लासिफिकेशन में से हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है कोपन्स क्लासिफिकेशन, तो हम कोपन्स क्लासिफिकेशन पे ही पढ़ेंगे कौन कौन से डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्लाइमेट्स होते हैं। अगर हम इंडिया की बात करते हैं, अपने इंडिया की बात करते हैं, तो आपको क्या बोलना है, आपको बोलना है India is placed in the monsoon type climate as it is the climate pattern As it is the climate pattern in the South and South East Asia. Question पूछा जाएगा इंडिया में कौन सा क्लाइमेट टाइप है, आपको बोलना इंडिया में monsoon type climate region climate type है। क्यों क्यों होता है इसमें? क्योंकि जो क्लाइमेट पैटर्न जो होता है, ये क्लाइमेट पैटर्न कहाँ का होता है? साउथ और साउथ ईस्ट एशिया। अगर आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा एग्जाम में कि साउथ और साउथ ईस्ट एशिया में कौन सा क्लाइमेट पैटर्न देखने को मिल रहा है, जो भी कॉन्टिनेंट्स हमारे पास, जो भी हमारे पास एशिया है, फिर वो पूछा जाएगा साउथ एशिया और साउथ ईस्ट एशिया में कौन सा टाइप ऑफ क्लाइमेट देखने को मिला, क्या साइबेरियन क्लाइमेट है, ठीक है, या और भी कोई क्लाइमेट देखने को मिलेगा, ऐसा कौन सा टाइप ऑफ क्लाइमेट है जो साउथ और साउथ ईस्ट एशिया में देखने को मिला, आपको बोलना है मानसून टाइप क्लाइमेट। अब आप बोलोगे ये तो साउथ और साउथ ईस्ट एशिया में है, लेकिन इंडिया जो है ये भी ईस्ट एशिया का ही पार्ट है, साउथ एशिया का पार्ट है, ये आपको याद रखना है। क्या याद रखना है कि कौन सा टाइप क्लाइमेट देखने को मिल रहा है, आपको बोलना मानसून टाइप क्लाइमेट देखने को मिल रहा है। उसके बाद <clears throat> monsoon type of climate is well described as the seasonal reversal of winds in a year. मैंने आपको पहले बोला था मानसून एक्चुअली होता क्या है, आपको बोला ये सीजनल रिवर्सल ऑफ विंड, ये डेफिनेशन आपको याद रखना और एमसीक्यू भी याद रखना है, seasonal reversal of winds in a year. In summer, summer में क्या होता है, the winds travel from sea to land and in winter the phenomenon is reversed from land to sea. Summer में क्या होता है, देखो ये अगर लैंड है, ये याद रखो, ये अगर लैंड है, ये लैंड में मैंने बनाया और ये क्या होता है, ये सी मैंने यहाँ पर लिखा। समर में क्या होता है, लैंड के ऊपर मैंने पहले बोला था समर में सन कहाँ पर होता है, आपको बोला है समर में ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर होता है। सन जब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर होता है, लैंड क्या होता है, लैंड वार्म होता है। जब वार्म होगा यहाँ पर क्या होगा, आपको बोलना सर यहाँ पर लो प्रेशर आ जाएगा, ठीक है। लेकिन सी की बात करेंगे तो सी में क्या होता है, आप बोलोगे सर सी जो होता है ये थोड़ा सा कूल होता है एज कंपेयर टू, ठीक है, एज कंपेयर टू लैंड। तो यहाँ पर क्या होगा, आपको बोलना सर यहाँ पर हाई प्रेशर होगा। फिर आप बोलोगे सर विंड कहाँ से मूव करते हैं, मैं बोलूँगा विंड मूव करता है from region of high pressure to a region of low pressure. तो विंड जो होती है ये से कहाँ से, सी से आकर कहाँ चली जाती है, लैंड आ जाती है, सी से लैंड आ जाती है, इसको बोलते हैं लैंड ब्रीज भी बोल सकते हो आप इसको। तो सी का, सॉरी, विंड कहाँ से आती है, आपको बोलना है विंड मूव करती है समर के टाइम पे फ्रॉम सी टू लैंड। और विंड्स क्या करते हैं, अपने साथ मॉइस्चर होता है सी का, अपने साथ लेकर आ जाते हैं और यहाँ पर डाल देते हैं किसमें, लैंड के ऊपर, इंडिया के लैंड के ऊपर, और फिर मानसून देखने को मिलता है। क्यों मानसून आता है, आपको बोलना है सर विंड जो आती है वो आती है फ्रॉम सी से लैंड में, समर का टाइम है, अभी मैं समर को एक्सप्लेन करता हूँ। समर के टाइम पे क्योंकि लैंड जो होता है काफी हीट पे होता है तो लो प्रेशर पे होता है, सी जो होता है, सी का टेम्परेचर जो होता है इससे कम होता है, मतलब हाई प्रेशर पे होता है, इसलिए विंड्स मूव करना शुरू कर देती है from region of high pressure to region of low pressure, और यहाँ से अपना सब मॉइस्चर लेकर आ जाते हैं और मानसून आ जाता है कहाँ पर, इंडिया में आ जाता है। उसके बाद the monsoon is experienced all over the country, पूरी कंट्री में मानसून एक्सपीरियंस देखने को मिल रहा है, इसका इफेक्ट देखने को मिल रहा है पूरे इंडिया की पूरी कंट्री में। याद क्वेश्चन अगर आएगा कि हाफ पार्ट ऑफ इंडिया में या पूरे इंडिया में, आपको बोला मानसून जो है एक्सपीरियंस होता है पूरी कंट्री के ऊपर, ठीक है। ये एनसीईआरटी का डेटा है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। But the regional variation is experienced in term of rainfall, लेकिन एक रीजन जो है, एक रीजन में जो इफेक्ट देखने को मिल रहा है मानसून का, वो डिपेंड करता है कि उस रीजन में रेनफॉल कितना है। सपोज राजस्थान की बात करेंगे, राजस्थान में मानसून का इफेक्ट देखने को मिल रहा है, लेकिन वहां पर रेनफॉल कितना होता है उस हिसाब से हम बता देंगे। इसी तरीके से केरला में मानसून का इफेक्ट देखने को मिल रहा है तो लेकिन मानसून का इफेक्ट तो देखने को मिल रहा है, लेकिन रेनफॉल कितना होता है इन विंड्स की वजह से, ये यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो यही यहाँ पर बोला जाता है the monsoon is experienced all over the country but the regional variation is experienced in terms of rainfall, wind pattern, temperature and the degree of and the degree of wetness and dryness. कितना रीजन एक है, वेट कितना है, ड्राई कितना है, उस पर डिपेंड करता है। अदरवाइज पूरा मानसून का इफेक्ट पूरी कंट्री पे देखने को मिल रहा है। लेकिन कौन कौन से फैक्टर्स हैं तो आपको बोलना है, रेनफॉल, विंड पैटर्न, टेम्परेचर और डिग्री ड्राइनेस और वेटनेस के हिसाब से हम बोलते हैं कि उसका इफेक्ट कितना रहता है एक रीजन के ऊपर। आ रही बात समझ? ये आपको पूरा समझ में आ रहा होगा मैं क्या बोल रहा हूँ। हर एक वर्ड का मीनिंग है यहाँ पर, हर एक लाइन का मीनिंग है, आप इसको इस तरीके से नहीं छोड़ सकते हो, ठीक है। The monsoon pattern is particularly understood when when it is studied globally. Monsoon अगर हमें समझना है अच्छे से, अच्छे से समझने के लिए हमें मानसून अच्छे से मानसून समझने के लिए हमें पूरे वर्ल्ड का पैटर्न समझना पड़ेगा। हमें क्या करना पड़ेगा, हमें पूरा मानसून समझने के लिए ग्लोबल पैटर्न समझना पड़ेगा, ठीक है। अगर हम हाँ, the monsoon pattern is partially understood, partially completely हमें इंफॉर्मेशन मानसून के बारे में नहीं होते, पार्शियली हम अंडरस्टूड तब कर सकते हैं जब हम क्या करेंगे, हम ग्लोबली इसको समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। पूरे ग्लोब में क्या इफेक्ट रहता है, ठीक है। The causes and distribution of rainfall in South Asia makes it less complex to understood the monsoon. जो रेनफॉल का डिस्ट्रीब्यूशन जो है किसमें, साउथ एशिया में, या कौन कौन से रीजंस हैं जिसकी वजह से मानसून आता है, इसकी वजह से क्या होता है, हम <clears throat> इसको थोड़ा सा लिटिल बिट हम सीख पाते, पूरा हम इन चीज़ों से भी सीख नहीं पाते कि पूरा मानसून जो है ये किस तरीके से क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। पूरा हमें पूरी इंफॉर्मेशन इसके बारे में नहीं, हम पार्शली इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं, ठीक है। <clears throat> In summer the country experiences southwest monsoon and in winter it it is in the northeast monsoon. SSB के लिए इसको स्टार लगा लो, 5 स्टार, इसको नोट्स पे डाल देना इस पॉइंट को कि समर में कौन सा मानसून हम एक्सपीरियंस करते हैं, कौन सी विंड्स आती है, आपको बोलना है साउथ वेस्ट विंड्स आ जाती है। और फिर आपको पूछा जाएगा कि विंटर में कौन सा होता है, आपको बोलता है नॉर्थ ईस्ट।
मतलब ये है अगर मैं ये ईस्ट बनाता हूँ, ये वेस्ट बनाता हूँ, ये नॉर्थ बनाता हूँ, ये साउथ बनाता हूँ, जो विंड्स आ जाती है समर में क्या होती है, साउथ वेस्ट से विंड्स आ जाती है इस तरीके से और इंडिया में आ जाती है। और जब विंटर आ जाता है यही विंड्स क्या करना मूव करती है, वापस आना मूव करती है और यही क्या बन जाती है, आपको बोलना है सर ये तो बन गया अब नॉर्थ ईस्ट। तो विंटर में नॉर्थ ईस्ट आपको याद रखना है और समर में क्या होता है साउथ वेस्ट की आपको बात करनी है और ये आपका एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए याद रखना है। देखो होता है क्या एक्चुअली, अगर मैं आपको पूरा लंबा बता दूं ना इसको टाइम लगेगा थोड़ा सा, मैं लेकिन आइडिया आपको दे दूं। देखो होता है क्या एक्चुअली, यहाँ पर भी नहीं देख पा दिखा पाऊंगा। देखो ये मैं इंडिया का मैप बनाता हूँ, देखो एक्चुअली ऐसे होता है, ये इंडिया है ना, सॉरी ये मैं दिखाता हूँ आपको, रुको देखो ध्यान से समझना मैं क्या बोल रहा हूँ। ये इंडिया है, है ना, ये इंडिया साउथ इंडिया मैंने बनाया, ये इक्वेटर है, ये इक्वेटर है, ध्यान से समझो ये इक्वेटर है, ठीक हो गया इक्वेटर जीरो डिग्री पे। विंड्स देखो विंड्स कैसे मूव करते हैं, विंड्स ऐसे आती है, ऐसे इक्वेटर से नीचे जो विंड्स आ जाते, अच्छा सॉरी इक्वेटर से नीचे जो विंड्स आ जाते हैं वो इस तरीके से होती है, ऐसे ऐसे। लेकिन यहां पर अगर देखोगे इंडिया में विंड्स कैसे आ जाती है, विंड्स में ऐसे आती है ना, साउथ वेस्ट विंड्स ऐसे आती है। लेकिन इक्वेटर के नीचे विंड्स कैसे होते हैं, इस फॉर्मेट में होते हैं, इस डायरेक्शन में। एक सेकंड को मैं इसको रब करता हूं पहले, अब ठहरो एक सेकंड। हम्म हाँ, इंडिया में जो विंड्स इक्वेटर से नीचे जो ये विंड्स होती है ये इस डायरेक्शन में होते हैं, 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 ऐसे आ जाती है ऐसे। जब ये विंड्स इक्वेटर को क्रॉस करेंगे, आपके हिसाब से विंड्स कहाँ जानी चाहिए, यहाँ जानी चाहिए, ऐसे ऐसे जानी चाहिए ना, ऐसे ऐसे जानी चाहिए, ठीक है, ऐसे ऐसे जानी चाहिए, ठीक है, आपके हिसाब से तो ठीक है, यहाँ से इस तरीके से आना चाहिए। लेकिन अगर आपको पता होगा, मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट बोला है, मैंने बोला आपको कि विंड्स हमेशा क्या करते हैं, जब वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर होती है इक्वेटर से ऊपर जो आ जाते हैं वो राइटवर्ड टिल्ट करते हैं, और साउदर्न हेमिस्फीयर में क्या करते हैं, लेफ्टवर्ड टिल्ट करते हैं। डेफिनेटली जब ये क्या करते हैं साउदर्न हेमिस्फीयर में होते हैं, ये इस तरीके से मूव कर रहे होते हैं, इस तरीके से, इस तरीके। लेकिन जो ही वो इक्वेटर को क्रॉस करते हैं तो ये क्या कर, कोरियोलिस इफेक्ट लगता है यहाँ पर, कोरियोलिस इफेक्ट, कोरियोलिस इफेक्ट इसको क्या करेगा, राइटवर्ड मूव करना शुरू कर देगा, राइटवर्ड मूव करना शुरू कर देगा, राइटवर्ड मूव करना शुरू कर देगा। और देखो ये क्या बन जाते हैं, इंडिया में जो ही पहुंच जाता है, इंडिया के कोस्ट के आस पास पहुंच जाता है, और ये क्या बन जाता है आप बता, इक्वेटर के ऊपर से क्या बन जाती है, ये साउथ वेस्ट बन जाती है। आई होप यहाँ तक ये कॉन्सेप्ट आपको समझ आया होगा। फिर ये इंडिया के अंदर आ जाती है। कुछ बात समझ में आ रही है ये क्या हो रहा है, ठीक है। ये मैंने आपको बिल्कुल आसानी आसान तरीके से समझाने की कोशिश की, यहाँ पर एक्चुअली होता है क्या है, ठीक है। तो फिर यहाँ पर क्या होती है, ये विंड्स एक्चुअली, ये विंड्स एक्चुअली ऐसे होती है, ऐसे ऐसे इक्वेटर के नीचे नीचे ऐसे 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 ऐसे, या आप बोल सकते हो ऐसे होता है। लेकिन जब इक्वेटर के ऊपर आ जाते तो ये क्या करना शुरू कर देते हैं, ऐसे ऐसे, और ये फिर क्या करते हैं ऐसे ये पास होना शुरू हो जाते हैं। आई होप ये बात आपको पूरी समझ आई होगी यहाँ पर, ठीक।
हम्म। हाँ, इंपॉर्टेंट जो है इसमें ये मैंने आपको बताया समर में क्या होता है, साउथ वेस्ट होता है, और न, क्या बोलते हैं विंटर में क्या होता है, नॉर्थ ईस्ट होता है। The various factors which are responsible for the formation and the pattern of monsoon are, कौन कौन से फैक्टर्स है जो कि रेस्पॉन्सिबल है इंडियन मानसून के लिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट्स पे लिखना है आप लोगों को, ठीक है। कौन कौन से फैक्टर्स है ये हम जानेंगे, कौन कौन सा फैक्टर है जो रेस्पॉन्सिबल है इंडिया के मानसून के रिलेटेड, साउथ वेस्ट मानसून के रिलेटेड। यहाँ ठीक है, यहाँ पर आप लिखो differential heating and cooling of land and water, आपको पता है क्योंकि differential heating of cooling of land and water का मतलब ये होता है लैंड जो समर में होता है सबसे ज़्यादा कूल होता है, और वाटर की बात करेंगे वो उतना कूल नहीं होता है जितना लैंड होता है, मतलब वार वाटर को वार्म माना जाता है, और जिसकी वजह से क्या होता है लैंड पे लो प्रेशर होता है और वाटर पे हाई प्रेशर होता है, और विंड्स मूव करना शुरू कर देती है from a region of high pressure to a region of low pressure. ये फिर से वही है क्योंकि अभी हम साउथ का पढ़ रहे थे, अभी हम आ, क्या वो समर टेम्परेचर के बारे में पढ़ रहे थे ना, तो यही समर के बारे में हम साउथ वेस्ट मानसून में पढ़ते हैं क्योंकि ये समर में ही होता है। In summer the land gets heated up faster, summer में क्या होता है लैंड फास्टर हीट होता है than the sea, thus creates an intense low pressure in the continental area and the winds from the high pressure sea blows towards the land. It vice it is vice versa in the winter season. और विंटर सीजन में क्या होता है, ये वाइस वर्सा होता है। क्वेश्चन आ जाएगा कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो रेस्पॉन्सिबल हैं किसके लिए, इंडिया के मानसून के लिए। आपको बोलना है differential heating of differential heating and cooling of land. मैं फिर से यहाँ पर एक बार बना रहा हूँ, लेकिन दोनों के लिए, किसके लिए, साउथ वेस्ट मानसून के लिए भी और नॉर्थ ईस्ट मानसून के लिए, मतलब समर और विंटर के लिए भी। ये सी है यहाँ पर, ये लैंड है यहाँ पर। मैं समर की बात कर रहा हूँ, एस मतलब समर होता है, लैंड के ऊपर high pressure, high sorry low pressure होता है, और यहाँ पर क्या होता है हाई प्रेशर, विंड्स मूव करती है समर में from a region of high high pressure to a region of low pressure, मतलब from land, from sea to land चला जाता है। ये पहला पॉइंट। लेकिन विंटर में क्या होता है, विंटर में रिवर्स हो जाता है। रिवर्स क्या हो जाता है, रिवर्स विंटर में क्या हो जाता है, ये जो होता है सी जो होता है ये हाई प्रेशर पे हो, सी जो होता है ये लो प्रेशर पे होता है, और लैंड जो होता है वो हाई प्रेशर पे। हाई प्रेशर पे लैंड क्यों होता है, क्योंकि विंटर में लैंड कूल कोल्ड होता है। कोल्ड होने से वजह से क्या होता है, ये हाई प्रेशर पे होता है। लेकिन यही सी अगर देखेंगे, सी किस पे होता है, सी का टेम्परेचर थोड़ा सा ज़्यादा होता है विंटर में, लेकिन तो ये बन जाता है लो प्रेशर पर। तो विंड की टेंडेंसी क्या रहती है विंटर में, आप बोलोगे from a region of high pressure to a region of low pressure, तो ये आ जाएगा from a region of high pressure to a region of low pressure. आप खुद देख सकते हो कि समर में ये था साउथ वेस्ट और विंटर में क्या हो गया नॉर्थ ईस्ट की तरफ ये आए, इस तरीके से वापस आना शुरू हो जाता है। ये पूरा मैकेनिज्म मैंने आपको समझाया।
<clears throat> दूसरा भी आपको रीजन पता है, I T C Z, apparent movement of I T C Z with the movement of the sun has greater influence over the Indian Ocean. Question पूछा जाएगा I T C Z का इफेक्ट देखने को मिल रहा है इंडियन मानसून पे, आपको बोला I T C Z का इफेक्ट इंडियन मानसून के ऊपर देखने को मिल रहा है, ठीक है। समर में क्या होता है, ये मूव करता है टुवर्ड्स द नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, ये आपको याद रखना है, मतलब इंडियन सब कॉन्टिनेंट पे। During summer it shift northward, summer में I T C Z northwards move करता है and and places at Ganga plains, Ganga plains के ऊपर आ जाता है, thus creating an intense low pressure. वहां पर क्या क्रिएट करता है, एक लो प्रेशर क्रिएट करता है जिसको बोला जाता है मानसून ट्रफ। क्वेश्चन आ जाएगा मानसून ट्रफ क्या होता है, आपको बोला ये because of the I T C Z होता है। जब लो प्रेशर होता है सभी विंड्स कहाँ कन्वर्ज हो जाएंगे, आपको बोलना है लो प्रेशर की तरफ कन्वर्ज होता है, हो जाते हैं। This region is characterized with high rainfall, इसीलिए इस रीजन में गंगा प्लेन्स में काफी ज्यादा रेनफॉल देखने को मिल रहा है। ऐसा क्यों होता है, क्योंकि सभी विंड्स जब एक ही जगह पर कन्वर्ज होते हैं, इस विंड्स के साथ ही मॉइस्चर होता है। <coughs> जब सभी विंड्स वहां पर ही हो जाती हैं, कन्वर्ज हो जाते हैं, तो वहां पर ज्यादा सबसे ज्यादा रेनफॉल हमें देखने को मिल रहा है। तो I T C Z का रेनफॉल में काफी ज्यादा कंट्रीब्यूशन देखने को मिल रहा है। उसके बाद intense heating of Tibetan plateau, अगर आप हिमालय के ऊपर जाओगे, चाइना के साइड देखोगे तो वहां पर एक प्लेटो होता है, आपको बोला है तिब्बतियन प्लेटो। जब सनलाइट पड़ती है तो वो तिब्बतियन प्लेटो भी क्या होता है, उसमें काफी ज्यादा हीट हो जाता है। अगर ये इंडिया है, याद रखो, अगर ये इंडिया है, ये इंडिया है <clears throat> और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एक प्लेटो है जिसको बोलते हैं तिब्बतियन प्लेटो, ध्यान से समझिए, इसको तिब्बतियन प्लेटो बोलते हैं। तो समर में क्या होता है, ये तिब्बतियन प्लेटो काफी हीट पे होता है, हाई हीट होती है यहाँ पर, ठीक है। प्लेटो जो होता है सनलाइट के सीधे सनलाइट की नजर में आ रहा है, तो हाई हीट हो जाता है, तो हाई टेम्परेचर पे होता है। हाई टेम्परेचर का मतलब क्या होता है, <clears throat> लो प्रेशर पे होता है। और ये तिब्बतियन प्लेटो भी क्या करता है, <clears throat> देखते हैं आगे, ठीक है। Intense heating of the Tibetan plateau during the summer create strong vertical air vertical air currents and low pressure. उसकी वजह से इस तिब्बतियन प्लेटो पे क्या क्रिएट होता है, आपको बोलना है तिब्बतियन प्लेटो पे जब हाई हीट होता है, हाई हीट का मतलब लो प्रेशर होता है, इस तिब्बतियन प्लेटो पे लो प्रेशर होता है। जब लो प्रेशर आता है इसकी वजह से क्या होता है, वर्टिकल करंट जनरेट होती है। अब आप बोलोगे सर ये करंट्स कहाँ पर आते हैं, देखो करंट्स का मतलब होता है विंड्स का मूव करना, लेकिन किस डायरेक्शन में, आपको बोलना वर्टिकल डायरेक्शन में। अरे बात समझ, उनको <clears throat> जिनको कन्वेंशनल करंट्स आपने नाम सुना होगा, अगर आपने पढ़ा होगा क्लाइमेट, देखो क्या होता है, ये तिब्बतियन प्लेटो है, जब हाई टेम्परेचर की वजह से क्या होता है, यहाँ पर लो प्रेशर क्रिएट होता है। दूसरा जो भी यहाँ पर एयर होता है इस तिब्बतियन प्लेटो के ऊपर, वो क्या करना, मूव करना शुरू कर देता है, ऊपर की तरफ मूव करना शुरू। मैंने पहले बोला जो एयर क्लोज्ड होता है अर्थ के साथ, इस तिब्बतियन प्लेटो के साथ, वो वार्म हो जाता है। वार्म एयर हमेशा क्या होता है, ये लाइट होता है, लाइट एयर हमेशा क्या करता है, राइज करना शुरू कर देता है। और जो ये राइज हो जाता है इसी को बोला जाता है, ये होता है <clears throat> वर्टिकल करंट्स, इनको बोला जाता है वर्टिकल एयर करंट्स बोला जाता है। मतलब एक्चुअली इनको बोलता है कन्वेंशनल कन्वेक्शनल करंट्स, ठीक है, कन्वेक्शनल करंट्स इनको नाम दिया जाता है। ये आप याद रखना है। जब एक और कॉन्सेप्ट याद रखो, ये आपने नहीं सुना होगा, या अगर सुना भी होगा तो अच्छी बात है, लेकिन ज्यादातर नहीं सुना होगा। मैंने बोला जब अर्थ के ऊपर विंड्स मूव करते हैं, याद रखो मैं अर्थ की बात कर रहा हूँ, अर्थ के ऊपर जब विंड्स मूव करते हैं, एक होता है विंड्स मूव करती है from region of high pressure to low pressure, ये सबको पता है, तो विंड आ जाएगी इस तरीके से मूव करेगी। लेकिन जब विंड्स मूव करती है वर्टिकल डायरेक्शन में, याद रखना वर्टिकल डायरेक्शन में, मतलब जैसे मैंने अभी बोला तिब्बतियन प्लेटू, तो अर्थ के अर्थ जो होता है वो कहाँ पर होता है, आपको बोलना अर्थ जो होता है वहां पर लो प्रेशर होता है, क्योंकि हाई हीट की वजह से लो प्रेशर, तो लो प्रेशर से क्या होती है विंड्स मूव करना शुरू कर देते हैं ऊपर की तरफ, और ऊपर जो होता है वहां पर हाई प्रेशर होता है। याद रखना अगर अर्थ के सरफेस के ऊपर विंड्स मूव करते, आपको बोलना है विंड्स मूव करते from a region of high pressure to low pressure, लेकिन अगर यही विंड्स वर्टिकली मूव करना शुरू कर देगी, मतलब जो अभी मैंने बोला था वर्टिकल एयर करंट्स की मैं बात कर रहा हूँ, वो हमेशा मूव करना शुरू कर दे from a region of low pressure, और ऊपर इसको क्या बनेगा, ऊपर इसको हाई प्रेशर बनेगा। और यहाँ पर अगर आप देखोगे यहाँ पर हाई प्रेशर है, इस जगह पर हाई प्रेशर है, और यहाँ पर क्या होगा, सॉरी यहाँ पर क्या होगा, लो प्रेशर होगा। तो ऊपर फिर विंड्स फिर से कहाँ मूव करेगी, आपको बोलना from region of high pressure to low pressure, देखो ऊपर से फिर से हॉरिजॉन्टली देखो फिर से high pressure to low pressure, लेकिन अर्थ के सरफेस के ऊपर देखो हाई प्रेशर से लो प्रेशर इस तरीके से जा रहा था, और यहाँ पर देखो वर्टिकली जब विंड्स मूव करी from region of low pressure to high pressure, फिर से आप हॉरिजॉन्टली देखो from region of high pressure से लो प्रेशर, और फिर वर्टिकली देखो आप फिर से लो प्रेशर से हाई प्रेशर। देखो यहाँ पर अगर आप देखोगे लोकेशन ए पे अगर देखोगे यहाँ पर वर्टिकल मूवमेंट क्या था, लो प्रेशर से हाई प्रेशर, ठीक है, लो प्रेशर से हाई प्रेशर। फिर ऊपर देखो, ऊपर भी देखो, यहाँ पर इस लोकेशन को देखो from region of high pressure to low pressure, लेकिन डाउनवर्ड्स होता है, इसको राइज बोलते हैं, ठीक है, इसको राइज बोलते हैं। और ये जो फैलना होता है ऊपर से फैलना, इसको बोलते हैं हम, ये स्प्रेड हो जाता है, एक्सपेंड होना शुरू हो जाता है, एयर एक्सपेंड हो जाता है दोनों साइड से, इस साइड से भी, इस साइड से भी, और फिर लो प्रेशर पे आ जाता है। लो प्रेशर से क्या हो जाता है, वो नीचे चला जाता है, इसको बोलते हैं डिसेंड होना, एयर का डिसेंड होना। और ये इस साइकिल को आपको याद रखना है, ये एक्चुअली हमें विंड सिस्टम में पढ़ना पड़ता है, लेकिन यहाँ पर मुझे बोलना पड़ा क्योंकि यहाँ पर एक्चुअली जो यहाँ पर कॉन्सेप्ट एक आएगा स्ट्रॉन्ग वर्टिकल करंट्स, तो आपको पता चलना चाहिए वर्टिकल करंट्स का मतलब ये बोल रहा है विंड जो होती है वो वर्टिकल डायरेक्शन में मूव करते हैं, किस डायरेक्शन में मूव करते हैं, अर्थ के सरफेस से ऊपर चला जाता है एटमॉस्फेयर में। आ रही बात समझ? ये पॉइंट भी यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है, आपको एक एक पॉइंट अच्छे तरीके से समझना है। <clears throat> उसके बाद <clears throat> इंटेंसिटी, ये मैंने बोला the pressure of the jet streams, westerly jet streams to the north of Himalayas and easterly jet streams in the peninsular, ये भी मानसून को इफेक्ट करते हैं। ये बोला जाता है सब कुछ, ये सारे पॉइंट्स मानसून के ही है। किसकी वजह से, एक तो मैंने बोला heating of, differential heating of क्या बोलते हैं अर्थ और वाटर की मैंने बात की है यहाँ पर। उसके बाद मैंने आपको बोला I T scissor की बात मैंने बा, बात की। उसके बाद मैं बोल रहा हूँ आपको जेट स्ट्रीम्स, मैंने अभी बोला दो टाइप्स ऑफ जेट स्ट्रीम्स, आपको बोलना एक होता है वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम्स और एक होता है easterly jet streams. Easterly jet streams कहाँ पर होता है, आपको बोलता है पेनिनसुलर प्लेटू में, और वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम्स कहाँ पर होती है, नॉर्दर्न हिमालयाज में होता है। ये भी रेस्पॉन्सिबल होता है साउथ वेस्ट मानसून के लिए। The high pressure area in the South Indian Ocean, South Indian Ocean जो है वहां पर एक रीजन होता है जिसको बोलता है हाई प्रेशर रीजन। अगर आपको याद होगा ईस्ट ऑफ मेडागास्कर, मैंने आपका मेडागास्कर आइलैंड दिखाया है, तो वहां पर क्या होता है, हाई प्रेशर एरिया होता है। डेफिनेटली जब लैंड के ऊपर लो प्रेशर होगा, इंडिया के लैंड के ऊपर लो प्रेशर होगा, मेडागास्कर के ऊपर हाई प्रेशर है, तो मेडागास्कर से जो विंड्स आ जाते हैं वो कहाँ जाएंगे, हाई प्रेशर से लो प्रेशर। तो मैंने आपको परसों बोला था, अगर आपको याद होगा, मेडागास्कर का इफेक्ट भी।
यही लिखा है high pressure area in the southern Indian Ocean that is east of Madagascar. Indian Ocean, ये अगर इंडिया है, ये ध्यान से समझो, ये अगर इंडिया मैंने बनाया, ये पूरा हो गया इंडियन ओशन, और यहाँ पर जो है, यहाँ पर मेडागास्कर है, तो यहाँ पर मेडागास्कर जो है, ये मेडागास्कर है, और इसके ईस्ट में अगर देखोगे, इसके ईस्ट में क्या होता है, ये इंडियन ओशन है, और इंडियन ओशन जो है ये साउथ ऑफ किसको, इंडिया को है। तो यहाँ पर क्या निकलना शुरू हो जाते हैं, विंड्स निकलना शुरू करते हैं। फिर आप बोलोगे सर विंड्स तो ऐसे निकलना शुरू कर देंगे यहाँ से, ये कैसे आता है? अगर आपको याद होगा इक्वेटर से जो ही क्रॉस कर लेता है, ये किस तरीके से मूव करना शुरू कर देता है, ऐसे ऐसे मूव करना शुरू कर देता है, ये ऐसे विंड्स हो जाते हैं, फिर ऐसे ऐसे मूव करना शुरू कर देता है। I hope ये बात आपको समझ आई होगी कि कोरियालिस फोर्स भी यहाँ पर किस तरीके से इफेक्ट करता है। मैं आपको अच्छे डिटेल में बता रहा हूँ, हर एक कॉन्सेप्ट को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। इम्पैक्ट द इंडियन ओशन, ये आपके सभी पॉइंट्स होने चाहिए। What are the factors that affect the Indian monsoon, सबसे पहला आपको लिखना है differential heating of land and earth हो गया, लैंड एंड इसको वाटर। दूसरा होता है I T C Z, तीसरा हो गया आपको क्या बोलना है तिब्बतियन प्लेटू का भी इफेक्ट देखने को मिल रहा है। उसके बाद आपको बोलना है ईस्टर्न जेट स्ट्रीम्स की बात करेंगे, नॉर्दर्न हिमालयाज, वेस्टर्न जेट स्ट्रीम्स की बात करेंगे, कहाँ पर इंडियन पेनिनसुलर की बात करेंगे, ठीक है, पेनिनसुलर इंडिया की बात। और उसके बाद मैंने बोला आपको मेडागास्कर का इफेक्ट देखने को मिल रहा है, मतलब जो हमारे पास हाई प्रेशर रीजन जो होता है कहाँ पर, इंडियन ओशन में, साउथ इंडियन ओशन में, जहाँ पर मतलब ईस्ट ऑफ मेडागास्कर के आसपास जो है उसका भी इंपैक्ट इंडिया के मानसून के ऊपर देखने को मिल रहा है। ये सभी पॉइंट्स आपको टिप्स पे होने चाहिए। एक और पॉइंट यहाँ पर बोला जाता है El Nino and La Nina, याद रखिए ये मैं आपको अच्छे से डिटेल में बताऊंगा कल परसों जो भी होगा, जब भी हमें पढ़ना होगा। यहाँ पर हमें थोड़ा सा लिटिल बिट ही पढ़ना है, लेकिन इस El Nino का मतलब इसको बोलते हैं, ये एक्चुअली होता है, ये क्राइस्ट होती है, गर्ल या चाइल्ड क्राइस्ट होता है, याद रखो चाइल्ड क्राइस्ट इसको बोला जाता है। El Nino का मतलब चाइल्ड क्राइस्ट, क्राइस्ट चाइल्ड होता है ये, लेकिन ये बेबी चाइल्ड होता है, ये बेबी चाइल्ड होता है, इसके नाम के ऊपर इसको बताया गया है। अभी मैं यहाँ पर थोड़ा सा लिटिल बिट ही बताऊंगा, लेकिन मुझे डिटेल में बताना है El Nino और La Nina का इफेक्ट क्या होता है। काफ़ी ज़्यादा दो तीन सालों से ये न्यूज़ में था, काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था ये, ठीक है। इसका इंपैक्ट पूरे इसमें देख ओशंस में देखने को मिला, ऑस्ट्रेलिया में भी इसका इफेक्ट हर एक साइड से, ठीक है। El Nino and La Nina, infrequent changes of pressure conditions in the Pacific Ocean, ठीक है, in the Pacific Ocean affects the intensity of monsoon in the monsoon winds towards Asia. देखो इसका फ्रीक्वेंट प्रेशर कंडीशंस की वजह से, इसके प्रेशर कंडीशन जो इसके प्रेशर में जो चेंजेस देखने को मिल रहे हैं कहाँ पर, पैसिफिक ओशन में प्रेशर के चेंजेस की वजह से आप देखोगे इंडिया के मानसून पे इफेक्ट पड़ता है, मानसून विंड्स पे इफेक्ट पड़ता है एशिया में। खुद अंदाजा लगाओ, मानसून विंड्स पे इफेक्ट पड़ता है जिसकी वजह से इंडिया का मानसून जो एशिया का मानसून जो उसको इंपैक्ट पड़ता है। आप बोलोगे सर किसकी वजह से, आप बोलोगे कि सर जो प्रेशर कंडीशन पैसिफिक ओशन में जो भी प्रेशर कंडीशंस होते हैं, उस प्रेशर कंडीशंस में जितनी भी चेंज आते हैं, प्रेशर जितना चेंज होता जा रहा है उसका इंपैक्ट देखने को मिल रहा है किस पे, मानसून विंड्स के ऊपर उसका इंपैक्ट देखने को मिल रहा है। इसी को बोला जाता है El Nino और La Nina.
अब जब प्रेशर हाई होगा उसको El Nino बोलते हैं, या या लो प्रेशर को El Nino बोलते हैं, ये अभी मैं नहीं बताऊंगा, जब हम El Nino पढ़ेंगे उसमें बताना है। बस आपको इतना भी ये भी बोलना है कि El Nino और La Nina का क्वेश्चन आपको ऑप्शन में देखने को मिलेगा कि El Nino और La Nina का इंपैक्ट इंडियन इस पे इंडियन मानसून पे देखने को मिल रहा है, साउथ वेस्ट मानसून पे देखने को मिल रहा है, जो एशिया और साउथ एशिया में जो मानसून होते हैं वहां पर उसका इंपैक्ट देखने को आपको बोलना यस El Nino और La Nina मतलब जो प्रेशर कंडीशंस होती है पैसिफिक ओशन में वहां पर उसका इंपैक्ट देखने को मिल रहा है। I hope यहां तक ये बात आपको पूरी समझ में आई होगी। आगे देखते रहो, देखते रहो। ऑनसेट ऑफ मानसून, अब मानसून आने आना शुरू हो गया, पहुंच गया कहां पर, केरला पहुंचने लगा अब, ठीक है, कोस्ट के आसपास आने लगा। अब देखो यहाँ पर, due to differential heating of land and water at the start of the summer the low pressure area is created in the subcontinent specially in the north western part of the north western part of the country. ये मैंने पहले ही बोला है कि क्या होता है समर में, क्या होता है जब हीट हो जाता है, जो कॉन्टिनेंट इंडिया कॉन्टिनेंट जो होता है वो हीट हो जाता है और वाटर जो होता है वो क्या होता है, वो लो हाई प्रेशर पे होता है, तो उसकी वजह से क्या होना शुरू हो जाता है, एक लो प्रेशर क्रिएट होता है कहाँ पर, सब कॉन्टिनेंट पे। सो जनरली कहाँ पर आपको बोलना है north west part of India पे लो प्रेशर क्रिएट होता है। एक साइड एक मिनट रुको, मैं पे दिखाता हूँ। देखो यहाँ पर इसका कहने का मतलब ये है कि इस रीजन में क्या होता है, लो प्रेशर क्रिएट होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है विंड सब मूव करना शुरू कर देते हैं ऐसे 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 ऐसे। बस मुझे यही पॉइंट यहाँ पर समझाना था, इसमें ज़्यादा समझाना नहीं था। ये मैं परसों से आपको बोल रहा हूँ, मैंने पहले बोला, पहले मैंने पहले लेक्चर में क्यों मैंने डिस्कस थोड़ा ज़्यादा किया, सो that आपको आगे आगे थोड़ा सा अंदाज़ा लगेगा सर क्या बोल रहा है, ठीक है। ऑन सेट पे थे हम, हम्म ये पॉइंट तो हो गया क्लियर, हर पॉइंट का एक इंपॉर्टेंस है। The south west the south east trade winds get attracted to the low pressure centre. जो लो प्रेशर सेंटर कहाँ पर है, लो प्रेशर सेंटर कहाँ पर है इंडिया में, जो लो सेंटर लो प्रेशर सेंटर था उस लो प्रेशर सेंटर की तरफ कौन सी विंड्स अट्रैक्ट होती है, आपको बोलना है साउथ ईस्ट ट्रेड विंड जो होती है, साउथ ईस्ट ट्रेड विंड जो होती है वो इसकी तरफ कन्वर्ज हो जाती है, ठीक है। ये ट्रेड विंड्स, ये ये मानसून विंड्स नहीं है, ये south west south west monsoon winds नहीं है, ध्यान से साउथ वेस्ट मानसून विंड्स ये हो गई है, लेकिन ये ट्रेड विंड्स की बात कर रहे हैं। लेकिन कौन सी वाले ट्रेड विंड्स आपको बोलना है, साउथ ईस्ट ट्रेड विंड्स जो होती है ये यहाँ पर क्या होती है, अट्रैक्ट होती है to this low pressure centre and also due to the presence of ITCZ, और आईटीसीजेड भी प्रेजेंट है यहाँ, यहाँ पर क्या बोलते हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ITCZ, it crosses the equator, equator को क्रॉस करता है। क्यों आईटीसीजेड जब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है तो डेफिनेटली विंड्स क्या करेंगे, इन विंड्स को क्रॉस करना ही पड़ेगा, किसको, आई इसको इक्वेटर को, क्योंकि अगर यहाँ पर यहाँ पर इक्वेटर है, आईटीसीजेड आईटीसीजेड यहाँ पर है सपोज, तो विंड्स जो है वो यहाँ इक्वेटर से यहाँ यहाँ ऐसे ऐसे फ्लो करती है, तो ठीक है। लेकिन आईटीसीजेड जब यहाँ पर है, आईटीसीजेड क्या होता है, आपको लो प्रेशर रीजन है, ये लो प्रेशर ट्रफ है, तो डेफिनेटली विंड्स विंड्स की टेंडेंसी क्या रहती है, वो तो लो प्रेशर में घुस जाती है ना, तो ये आईटीसीजेड की तरफ चली जाती है, यहाँ पर चली जाती है। लेकिन अगर आईटीसीजेड यहाँ नहीं होता, जैसे ये साउदर्न हेमिस्फीयर है, ये इक्वेटर है, आईटीसीजेड यहाँ पर है सपोज इक्वेटर के आसपास है, जो विंड्स यहाँ से आ जाती है इस तरीके से, तो वो इक्वेटर को क्रॉस नहीं करती है। क्यों इक्वेटर को क्रॉस नहीं करते? क्योंकि I T C Z equator के आसपास है, ये इक्वेटर में ही कन्वर्ज हो जाती है। ये विंड्स, ये विंड्स I T C Z के आसपास ही कन्वर्ज हो जाते हैं। लेकिन जब I T C Z खुद यहाँ पर है, ये विंड्स इक्वेटर को क्रॉस कर लेती है। ये कॉन्सेप्ट आपको पूरा समझना है, इसलिए यहाँ पर ये लिखा भी है इसने, the south east trade winds get attracted to the low pressure centre, जो लैंड के ऊपर लो प्रेशर है वहां पर अट्रैक्ट होता है, and also due to the presence of I T C Z it crosses the equator. किन की बात कर रहे हैं? विंड्स की बात कर रहे हैं, साउथ ईस्ट ट्रेड्स की बात कर रहे हैं कि वो क्या करती है, वो क्रॉस कर लेती है इक्वेटर को, क्रॉस करके कहाँ चली जाती है, आपको बोलना है वो क्रॉस करते हैं इक्वेटर को और चली जाते हैं I T C Z की तरफ, and deflect toward the north subcontinent. और कहाँ पर डिफ्लेक्ट होती है? North subcontinent between forty to sixty degree east and enters India as a south west monsoon. और ये इंडिया में एंटर होते हैं as a south west monsoon. इसका मतलब फिर से समझो, मैंने अभी आपको समझा लेकिन अब फिर से देखो यहाँ पर ये ऐसे होता है, ये इक्वेटर ऐसे होता है, ध्यान से समझो, मैं पूरा मैकेनिज्म आपको समझा रहा हूं। अब ये हो गया आपका I T C Z, समझो इस बात को। अब क्या होता है, विंड्स एक्चुअली जो विंड्स जो होती है इस डायरेक्शन में होती है, मैंने पहले बोला आपको किस रेंज में, 40 टू 60 डिग्री के आसपास इस डायरेक्शन में विंड्स होती है, इस डायरेक्शन में विंड्स हो जाती है, ऐसे ऐसे विंड्स आ जाती हैं, ऐसे विंड्स होती है, ऐसे विंड्स हो जाती है, ठीक है। कौन सी विंड्स होती है? साउथ ईस्ट ट्रेड्स, अगर आपको याद होगा ईस्ट, साउथ ईस्ट कौन सा हो गया, साउथ ईस्ट, साउथ ईस्ट, इसका मतलब ये वाला रीजन, ये साउथ हो गया, ये ईस्ट हो गया, इसका मतलब इस वाले रीजन की विंड्स की बात कर रहे हैं। तो इस वाले विंड्स रीजन की विंड्स तो ऐसे आ जाएगी ना, ऐसे आ जाएगा, ऐसे आ जाएगा, ऐसे आ जाएगा, ठीक है, ऐसे आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ये जीरो डिग्री इक्वेटर है, तो विंड्स की डायरेक्शन बिल्कुल ये है जो मैंने आपको दिखा लिया। लेकिन इंडिया में जो विंड्स आ रही है, इंडिया में विंड्स तो ऐसी जानी चाहिए ना, लेकिन देखो होता क्या है, यही बोल रहा है 40 टू 60 डिग्री के आसपास जो है इक्वेटर का जो 40 टू 60 डिग्री है, वहां पर विंड्स तो ऐसे आते हैं, साउथ ईस्ट की तरफ आ जाते हैं, इस डायरेक्शन में होते हैं। लेकिन जो ही वो इक्वेटर को क्रॉस करते हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर समझना है, जो ही वो इक्वेटर को क्रॉस करते हैं वो क्या करते हैं, वो डिफ्लेक्ट हो जाती है। जो ही इक्वेटर को वो क्रॉस करते हैं, इस तरीके से क्रॉस करना शुरू कर दिया, जो ही इक्वेटर को इन्होंने क्रॉस कर दिया, अब ये विंड्स किस हेमिस्फीयर में आ गए, आपको बोलना है सर विंड्स आ गए अब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, ठीक है। फिर से बनाना पड़ेगा यार ये, ये ऐसे, ये ऐसे विंड्स ऐसे आ रही थी, ये इक्वेटर, ठीक है, ये south west sorry south east trade winds आ रही थी, ठीक है। लेकिन जब ये ये कौन सा रेंज था इनका, ये रेंज था इनका 40 टू 60 डिग्री के आसपास ही इस तरीके से मूव करती है। लेकिन जब ये इक्वेटर को क्रॉस करेंगे, अब जो ही इक्वेटर को ये क्रॉस करती है, ये तो इसी डायरेक्शन में इक्वेटर को क्रॉस करेंगे, ऐसे ऐसे आके इक्वेटर को क्रॉस करते हैं। जो ही इक्वेटर को क्रॉस करती है तो ये क्या करते हैं, विंड्स की टेंडेंसी क्या होती है, ये मूव करती है राइट वर्ड डायरेक्शन में मूव करना शुरू कर देती है। राइट वर्ड डायरेक्शन मतलब ये शिफ्ट हो जाता है। अगर विंड्स को ऐसे जाना था, ये ऐसे जा रही थी, अब ये कहाँ चले जाएंगे, इस तरीके से मूव, राइट वर्ड टिल्ट हो जाएगा, तो ये राइट वर्ड टिल्ट होना शुरू हो जाता है, ऐसे ऐसे टिल्ट होना शुरू हो जाता है, डिफ्लेक्ट होना शुरू, इसको बोलते हैं डिफ्लेक्ट होना।
ये ऐसे ऐसे डिफ्लेक्ट होना शुरू हो जाता है, ऐसे ऐसे डिफ्लेक्ट होना, और जो ही ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट की तरफ आ जाती है, ये कौन सी विंड्स बन जाती हैं, ये विंड्स बन जाती हैं साउथ वेस्ट मानसून विंड्स बन जाती हैं। ये इसको आप बराबर एग्जैक्टली ऐसे ही अपने रफ पे बनाओगे इस डायग्राम को, तब आपको मानसून का पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। ये कहाँ से एक्चुअली ये विंड्स आती है, ये इनकी डायरेक्शन ऐसे नहीं होती, इनकी डायरेक्शन ऐसे होती है, लेकिन फिर ये टिल्ट होकर डिफ्लेक्ट होकर यहाँ चला जाता है और फिर इंडिया में क्या बन जाती है, साउथ वेस्ट मानसून विंड्स का नाम इनको इंडिया में नाम दिया जाता है। यही लिखा है यहाँ पर, the south east trade winds get attracted to the low pressure centre, क्योंकि already low pressure centre India में क्रिएट हुआ होता है बिकॉज ऑफ हाई हीट की वजह से, and also due to the presence of I T C Z, क्योंकि वहां पर I T C Z भी होता है। आप बोलोगे किस तरीके से, क्योंकि सन इक्वेटर के आसपास होता है तो वहां पर सॉरी सन जो होता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के आसपास होता है, तो इसकी वजह से क्या होता है I T C Z भी शिफ्ट होता है नॉर्थ की तरफ, इसकी इंडियन सब कॉन्टिनेंट की तरफ, तो वहां पर हर जगह पर लो प्रेशर देखने को मिल रहा है और विंड की हमेशा टेंडेंसी लो प्रेशर ही होती है, ठीक है। And winds winds crosses the equator, और विंड्स क्या करती है, इक्वेटर को क्रॉस करती है and deflects toward the Indian subcontinent, ठीक है, between 40 to 60 degree east and enters into south west monsoon winds, और ये एंटर जब इंडिया में हो जाते in the form of south west monsoon winds के फॉर्म में। यहां पर आपका एक एमसीक्यू बन जाता है, by first June the south west monsoon, ठीक है, फर्स्ट जून में क्या होता है, first June the south west monsoon sets over sets in over Kerala and progresses further towards the inland. याद रखना फर्स्ट जून को साउथ वेस्ट मानसून कहाँ पर होती है, आपको बोलना है फर्स्ट जून को साउथ वेस्ट मानसून कहाँ पर होती है, केरला के ऊपर से होती है। और फिर आहिस्ता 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 आहिस्ता, याद रखो इसको टाइम लगता है पहुंचने में, फिर आहिस्ता आहिस्ता क्या करता है, इनलैंड की तरफ चला जाता है। इनलैंड का मतलब लैंड के अंदर चला जाता है, ये विंड जो होती है लैंड के अंदर चले जाते हैं। कब, फर्स्ट जून के बाद में। कौन सी वाली, साउथ वेस्ट मानसून। आज तो आपको पूरा मानसून समझाना है मुझे अच्छे तरीके से, सो that आपको कभी नहीं पड़ेगी, आप किसी को भी समझा सकते हो। पीएचडी कोई कर रहा है, एमएससी कोई कर रहा है, सॉरी कोई मास्टर्स अगर कर रहा है इसमें ज्योग्राफी में, आप उसको समझा सकते हो। फिर हो गया मानसून बर्स्ट, ये टर्म समझो, इन टर्म से क्वेश्चंस बन जाते हैं। मानसून बर्स्ट का मतलब क्या होता है, आपने सुना होगा क्लाउड बर्स्ट का नाम, एग्जैक्टली वैसे समझो। At the time of the arrival of monsoon, जो ही मानसून पहुंच जाता है, ठीक है, the rainfall increase suddenly and persists for a few days after a pre monsoon, ठीक है, after the pre monsoon showers is called as burst. इसको बोलते हैं मानसून बर्स्ट बोला जाता है जब मानसून पहुंच जाता है कहां पर, कोस्ट के आसपास पहुंच जाता है, तो क्या हो जाता है, एक तेज रेनफॉल होती है अचानक से। मानसून विंड्स तो आ गई है, ठीक है, मानसून विंड्स तो आ गई है, लेकिन जो ही वो क्या आ जाते हैं कोस्ट के आसपास आ जाते हैं तो अचानक से एक फास्ट रेनफॉल, बहुत तेजी से रेनफॉल होना शुरू हो जाती है अचानक से, ठीक है। और वो रहता है, वो रेनफॉल जो रहते हैं कुछ दिनों, एक दो दिन तीन दिन तक वो रेनफॉल रहती है, ठीक है, ठीक है। कब? प्री मानसून के बाद, after the pre monsoon. Pre monsoon का मतलब एक हो गया मानसून का आना, उसके कुछ टाइम के बाद ही क्या होता है, एक सडन रेनफॉल होता है। जो ही उस सडन रेनफॉल को ही बोला जाता है बर्स्ट ऑफ मानसून। क्वेश्चन अगर आएगा कि बर्स्ट ऑफ मानसून क्या होता है, आपको बोला बर्स्ट ऑफ मानसून क्या होता है, ये सडन इंक्रीज होता है किसका, रेनफॉल का। जो ही मानसून आ जाता है उसके बाद क्या हो जाता है, एक सडन रेनफॉल हो जाता है, अचानक से बहुत ज्यादा रेनफॉल होती है, कुछ दिनों तक रह जाता है, ठीक है, उस, ठीक है। Persist for few days after the pre monsoon shower, जब प्री मानसून छोटे छोटे शावर्स आ जाते हैं इसको बोलते हैं मानसून ट्रफ। तो that means जब यहाँ पर मानसून आ जाता है तो कुछ शावर्स हो जाते हैं, छोटे छोटे कम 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 बारिश हो, होना शुरू हो जाते हैं यहाँ पर इन कोस्ट के आसपास। तो हमें पता चल रहा है कि मानसून आ गया, अब थोड़ी सी बारिश होती है, लेकिन कुछ दिनों के बाद अचानक से तेज बारिश होना शुरू हो जाती है और उसी अचानक की बारिश, तेज बारिश को ही बोला जाता है मानसून बर्स्ट बोला जाता है, ठीक है। The monsoon burst is caused due to, अब आप बोलोगे सर ये मानसून बर्स्ट आया कहाँ से, इसके पीछे मेन रीजन बताओ, क्या ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम है, क्या वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम है, क्या वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है? आपको बोला नहीं सर, ये तो साउथ में देखने को मिल रहा है अचानक से, तो मतलब यहाँ पर ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम्स का ही इंपैक्ट देखने को मिलेगा। क्योंकि मैंने क्या बोला, सबसे पहले मानसून कहाँ पर आता है, आपको बोलना पहले तो यहाँ पर ईस्ट कोस्ट के आसपास आ जाता है, यहाँ आप बोल सकते हो साउथ इंडिया के आसपास आता है। तो मैंने पहले बोला आपको जो पेनिनसुलर इंडिया में कौन सी विंड्स हो जाती है, आपको बोलना है वो था पेन, मैंने क्या बोला था आपको जेट स्ट्रीम्स की बात की मैंने, ईस्टर्न जेट स्ट्रीम्स। तो इस अचानक से बारिश होना, इस मानसून बर्स्ट का होना, इसके पीछे रीजन क्या है, हर एक का रीजन होता है, आपको बोलना है ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम्स का रीजन है, इसकी वजह से ये चीजें हो जाती हैं। अब मानसून जो होती है <clears throat> ये कहाँ पर आ जाती है, आपको बोलना ये तो अब साउथ इंडिया के आसपास पहुंच चुका है। अब ये क्या करता है, ये दो पार्ट्स में डिवाइड होता है। ये विंड इस तरीके से होते हैं, ध्यान से समझो, मैं विंड को बना रहा हूँ, ये विंड इस तरीके से आ जाते हैं, लेकिन <clears throat> ये विंड इस तरीके से होती है, लेकिन एक बेचारा विंड ऐसे चला जाता है, एक ब्रांच ऐसे चला जाता है, ठीक है, यहाँ चला जाता है, और दूसरा ब्रांच जो है इसका वो ऐसे चला जाता है, ऐसे चला जाता है। तो इसका मतलब आपको याद रखना, मानसून तो आता है, लेकिन ये मानसून जो है ये कितने ब्रांच में डिवाइड होता है, आपको बोलना ये दो ब्रांच में डिवाइड होता है। एक ब्रांच ये होता है और एक ब्रांच ये होता है। इन ब्रांच के ही बारे में हमें पढ़ना है। एक होता है बे ऑफ बंगाल ब्रांच, ये बन जाता है बी ओ बी ब्रांच, और दूसरा बन जाता है अरेबियन सी ब्रांच। ये आपको याद रखना है कौन सा ब्रांच, अरेबियन सी ब्रांच बनता है। ये हम डिटेल में समझेंगे। मुझे पहले <clears throat> आपको <clears throat> map दिखाना पड़ेगा, गला पूरा खराब हो गया।
पूरा आप समझो। <coughs> ओहो ठीक है, देखो क्या होता है, ये विंड्स इस तरीके से आ जाते हैं, ऐसे विंड्स आ जाते हैं, यही विंड क्या होगी दो ब्रांच में डिवाइड हो जाते हैं। ये यहाँ पर एक्चुअली जगह नहीं है, मैं दिखाता आपको, ये मुझे इंडिया के नीचे से एक्चुअली दिखाना था, लेकिन यहाँ पर आप देखो, आप समझने की कोशिश करो, ठीक है। ये यहाँ पर एक चला जाता है, एक ब्रांच यहाँ चला जाएगा और दूसरा ब्रांच जो चला जाता है अरेबियन सी में चला जाता है, ठीक है, अरेबियन सी में चला जाता है। और इस तरीके से हमारा जो मानसून होता है ये एक्चुअली इस तरीके से होता है दो ब्रांच में। क्वेश्चन आएगा कि साउथ वेस्ट मानसून जो है तो कितने ब्रांच में होता है, आपको बोलना है दो ब्रांच में, और यही दो ब्रांच को हमें डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। मानसून बर्स्ट आपने समझा है, इसमें ये कॉन्सेप्ट जरूरी था, मानसून का बर्स्ट होना, ठीक है। आगे चलते हैं। The monsoon wind split into two branches, एक होता है Arabian Sea branch and the Bay of Bengal branch. Question पूछा जाएगा कि मानसून विंड जो होते हैं कितने ब्रांच में स्प्लिट होते हैं, आपको बोलना टिक करना है सिर्फ दो ब्रांच में। क्वेश्चन पूछा जाएगा कौन कौन सा ब्रांच, आपको बोलना है एक तो अरेबियन सी ब्रांच है, दूसरा है Bay of Bengal branch. The Arabian Sea branch goes through the west coast and reach Mumbai. याद रखना अरेबियन सी ब्रांच कहाँ चला जाता है, ये वेस्ट कोस्ट की तरफ चला जाता है, याद रखना इस साइड चला जाता है और कहाँ पर आ जाता है, मुंबई के कोस्ट तक पहुंच जाता है और मुंबई तक पहुंच जाता है। याद रखना है कौन सा ब्रांच, अरेबियन सी, क्योंकि ये अरेबियन सी था, ये अरेबियन सी था, ये बे ऑफ बंगाल था, तो अरेबियन सी ब्रांच कहाँ चला जाएगा, आपको बोला ये मुंबई कोस्ट तक चला जाता है। While the Bay of Bengal branch reaches Assam and carries moisture from the sea, लेकिन बे ऑफ बंगाल वाला ब्रांच कहाँ पर आ जाता है, एक सेकेंड, हाँ बे ऑफ बंगाल ब्रांच जो है, ये बे ऑफ बंगाल ब्रांच जो है ये कहाँ चला जाता है, ये पहुंच जाता है आसाम तक पहुंच जाता है और वहां पर मॉइस्चर लेकर जाता है। ये मॉइस्चर कहाँ से लेकर आता है, क्योंकि जब ये विंड क्या करती है अरेबियन सी को क्रॉस बे ऑफ बंगाल से पास होती है तो अपने साथ मॉइस्चर भी लेकर जाती है। तो याद रखना ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो बे ऑफ जो अरेबियन सी ब्रांच जो है वो कहाँ तक चला जाता है, आपको बोला ये वेस्ट कोस्ट के साइड से चला जाता है और मुंबई तक पहुंच जाता है, लेकिन बे ऑफ बंगाल ब्रांच जो है वो आसाम तक पहुंच जाता है और अपना मॉइस्चर लेकर जाता है सी से। किस वाले सी से, आपको बोलना है बे ऑफ बंगाल से। The Arabian Sea branch is further split into three branches. Arabian Sea branch को फर्दर हम डिवाइड करते हैं तीन ब्रांच में। फिर से समझो, अरेबियन सी ब्रांच ये ऐसे था, एक एक आपको सिर्फ मैप के जरिए से आपको समझ आएगा, डायग्राम्स के जरिए से, बाकी आप बुक से पढ़ सकते हो खुद भी, या फैक्ट्स वैक्ट्स तो आप समझ सकते हो, कोई भी आपको बता सकता है यूट्यूब पे आके कि ये फैक्ट है, इस तरीके से इस तरीके से होता है, लेकिन वो काम करेगा ही नहीं। कहाँ काम यहाँ पर करता है कॉन्सेप्ट के बेस पे आपको समझना क्या क्या होता है। तो मैंने बोला अरेबियन सी ब्रांच कितने ब्रांच में फिर से डिवाइड होता है, तीन ब्रांच में, तो मैं इसको डिवाइड करता हूँ तीन ब्रांच में, ठीक है। ये हो गया एक ब्रांच, ये हो गया दूसरा ब्रांच, ये हो गया तीसरा ब्रांच, बनाया मैंने तीन ब्रांच इस तरीके से तीन ब्रांच में अरेबियन सी ब्रांच, ठीक है। यही लिखा है यहाँ पर, the Arabian Sea branch further splits into three branch. First branch hits the west coast, Perpendicular along the states of Kerala and Karnataka. सबसे पहला ब्रांच जो है ये किसको हिट करता है? सबसे पहला ब्रांच अरेबियन सी, अगर ये अरेबियन सी ब्रांच जो था इस तरीके से सबसे पहला वाला ब्रांच जो है ये किसको हिट करता है, आपको बोलना है सबसे पहला वाला ब्रांच अरेबियन सी का जो इसका जो था अरेबियन सी ब्रांच का पहला ब्रांच जो था ये पूरे वेस्ट कोस्ट को, सॉरी क्या बोलते हैं, वेस्ट कोस्ट को हिट करता है और उसमें से किस स्टेट को आपको बोलना है, केरला और कर्नाटका के आस, मतलब परपेंडिकुलर होता है। मतलब अगर ये ये ऐसे है, ये केरला है, ये कर्नाटका है, तो इसका जो पहला ब्रांच आता है वो परपेंडिकुलर सीधे होता है किसको, केरला और कर्नाटका को। आपको ये याद रखना है। ये कौन सा ब्रांच था, ये अरेबियन सी का ब्रांच था। The first branch hits the west coast, पहला ब्रांच वेस्ट कोस्ट को हिट करता है perpendicularly along the states of Kerala और कर्नाटका, केरला और कर्नाटका। सेकंड ब्रांच कहाँ चला, मैंने पहले बोला था अरेबियन सी ब्रांच कहाँ चला जाता है, आपको बोलना अरेबियन सी ब्रांच बॉम्बे तक चला जाता है ना। अब देखो दूसरा ब्रांच कहाँ चला जाएगा, बॉम्बे में। The second branch enters the Bombay coast and travel along the mainland crossing Chota Nagpur plateau before entering the Ganga plains. तो सेकंड ब्रांच कहाँ पर आ जाता है, आपको बोला मुंबई तक पहुंच जाता है, मुंबई के कोस्ट तक पहुंच जाता है, फिर मुंबई में भी फ्लड्स आप देख सकते हो, और उसके बाद ट्रेवल करता है मेन लैंड के थ्रू, वहां पर लैंड में घुस जाता है, ठीक है, जो लैंड होता है मुंबई का वहां पर, और किसको क्रॉस करता है, एक प्लेटो होता है जिसको बोलता है छोटा नागपुर प्लेटो। गंगा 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 प्लेन्स में जाने से पहले ये किसको क्रॉस करना पड़ता है, इसको आपको बोलना छोटा नागपुर प्लेटो को क्रॉस करना पड़ता है। तो अगर मैं यहाँ पर इस तरीके से अब बना लूँ इसको, ये इंडिया है, यहाँ पर मैंने बना लिया मुंबई का कोस्ट, सपोज मैंने यहाँ पर बना लिया, और विंड जो आती है वो क्या करती है, वो कहाँ पर चले जाते हैं, दूसरा ब्रांच, एक ब्रांच तो हो गया अरेबियन सी का, किसको हिट किया, केरला और कर्नाटका को, और दूसरा ब्रांच देखो, दूसरा ब्रांच क्या करेगा, ये कहाँ चला जाएगा, इसी का दूसरा ब्रांच ये हिट करेगा किसको, बॉम्बे कोस्ट को, और बॉम्बे कोस्ट को हिट करने के बाद ये मेन लैंड में चला जाता है। मेन लैंड को बाद किसको क्रॉस करना पड़ता है आपको, छोटा नागपुर प्लेटो, छोटा नागपुर प्लेटो को क्रॉस करने के बाद किस कहाँ पर पहुंच पहुंचना होता है इसको, आपको बोलना है इसको पहुंचना होता है गंगा प्लेन्स के आसपास से पहुंच जाता है, इस तरीके से आ जाता है। कुछ बात समझ में आ रहा है? आप देखो, आप मैप पे देख सकते हो, एक एक डायग्राम आपको खुद अपने हाथों से बनाना है, तब आपको ये पूरा विजुलाइज हो जाएगा, तब आपको ये याद रखने की जरूरत भी नहीं है, फिर याद ही हो जाएगा। अब थर्ड रहा, the third branch enters the Kutch peninsula, याद रखो कच्छ, गल्फ ऑफ कच्छ जो भी है, Kutch peninsula, and passes through Aravalli range parallelly thus providing scanty rainfall. तो याद रखो तीसरा ब्रांच जो होता है, एक सेकंड रुको, एक सेकंड रुको, तीसरा ब्रांच जो है इस तरीके से, इस तरीके से देखो। अब यहाँ पर फिजियोग्राफी का कितना रोल रहता है, फिजियोग्राफी का कितना रोल है, यहाँ पर देखो अरावली की बात, तो यहाँ पर एक अरावली, सॉरी यहाँ पर एक रेंज है जिसको बोलते हैं अरावली रेंज, इस तरीके से मैंने आपको दिखाया था, यहाँ पर जितना दिखा सकता हूँ आप देख लो।
ठीक है। थर्ड ब्रांच क्या करता है, ये हिट किसको करता है, आपको बोलना है ये कच्छ रीजन को हिट करता है। तो थर्ड ब्रांच आ गया, कच्छ रीजन को हिट करता है, ये गल्फ ऑफ कच्छ समझो आप, ठीक है, कच्छ पेनिनसुला को, एंड पासेस थ्रू अरावली, और किसके थ्रू पास होता है, अरावलीज के थ्रू पास होता है। हो गया पास परलली, लेकिन अरावली के परलली जाता है, परलली अगर अरावली था यहाँ पर, अगर अरावली था इसके परलल में चला जाता है, इसके परलल में चला जाता है, और जिसकी वजह से क्या होता है, स्कैंटी रेनफॉल, बहुत कम रेनफॉल देखने को मिल रही है इस रीजन में। आ रही बात समझ, इस रीजन में क्या देखने को मिल रहा है, बहुत कम रेन, स्कैंटी का मतलब लो रेनफॉल होता है, कम रेनफॉल देखने को मिल रहा है थर्ड ब्रांच की वजह से। तो मैंने क्या बोला, सबसे पहला मैं रिवाइज कर रहा हूँ, सबसे पहला ब्रांच मैंने बोला ये आता है साउथ वेस्ट मानसून विंड्स आ जाते हैं। साउथ वेस्ट मानसून विंड्स दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाते हैं, एक होता है Arabian Sea branch, sorry sorry Bay of Bengal branch, Bay of Bengal branch, और दूसरा जो होता है वो होता है अरेबियन सी ब्रांच, ठीक है। अरेबियन सी ब्रांच फर्दर तीन पार्ट्स में डिवाइड होता है, एक होता है जो कोस्ट को हिट करता है, केरला और कर्नाटका कोस्ट को, दूसरा जो होता है सीधे मुंबई चला जाता है, मुंबई कोस्ट को हिट करता है, छोटा नागपुर प्लेट को क्रॉस करते हैं और गंगा प्लेन्स तक पहुंच जाता है। और फिर एक और होता है जिसको बोला जाता है जो कच्छ रीजन में चला जाता है, और ये कच्छ रीजन में चला जाता है। इस तरीके से आप इसको बना सकते हो। तो टोटल जो है ये वाला था इसका मेन बादशाह, ये बादशाह दो ब्रांच में डिवाइड हो गया, फिर लेफ्ट वाला बादशाह जो है तीन ब्रांच में डिवाइड हो गया। इस तरीके से आपको ये पूरा मैकेनिज्म समझना है। लेकिन ये तो हो गया किसके बारे में, Bay of Bengal Arabian Sea branch तो मैंने कंप्लीट किया, लेकिन अब किसकी बारी है, अब आपको बताना है sir Bay of Bengal branch की बारी है। तो समझ लेते हैं बे ऑफ बंगाल ब्रांच को। The Bay of Bengal branch after entering into India from south and south east direction deflected to the east, splits into two branches due to the presence of Himalayas. ये भी क्या होता है, ये भी दो ब्रांच में डिवाइड होता है, लेकिन कहां पर, जब ये हिमालय को टकरा जाता है, जब ये हिमालय के आसपास पहुंच जाता है, ये आपको याद रखना है। जो बे ऑफ बंगाल होता है after entering entering into the India, जब ये इंडिया में एंटर होता है कहां से, साउथ से, साउथ से एंड साउथ ईस्ट साइड से। यहां पर समझो ये इंडिया का साउथ है, ठीक है, हिमालय कौन सा था ये, अरेबियन बे ऑफ बंगाल, हाँ Bay of Bengal branch enter हो जाता है कहाँ से, साउथ से एंटर हो जाता है और साउथ ईस्ट से एंटर हो जाता है, मेनलैंड के अंदर से एंटर हो जाता है, साउथ ईस्ट, साउथ ईस्ट कौन सा बन गया, साउथ ईस्ट ये वाला पोर्शन बन जाता है इस तरीके से। आ रही बात समझ, ये इस तरीके से आ जाता है। मैं आपको दिखाता हूँ, आपको ये पूरा समझ में आ जाएगा। ठहरो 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 ठहरो, रुको रुको, ना ये नहीं, ये प्रेशर की डायरेक्शन है। हम्म ये देखो आप, ठीक है, इस तरीके से ये आ जाता है। यहाँ पर इसने नहीं दिखाया ओशंस के ऊपर, फिर देखो कहाँ पर गुजर, ऐसे ऐसे आकर आ रही बात समझिए, इस तरीके से आ जाता है, इसके अंदर घुस जाता है कहाँ पर, और फिर हिमालय तक पहुंच जाता है।
एक सेकंड, ये तो मैंने बता दिया, ये तो बता दिया मैंने आपको। हम क्या पढ़, बे ऑफ बंगाल ब्रांच, हाँ द, हाँ ये पढ़ रहे थे। The Bay of Bengal branch after entering into the India from the south and south. Question आ जाएगा बे ऑफ बंगाल ब्रांच जो है ये इंडिया में एंटर कहाँ से होता है? आपको बोलना एक तो साउथ साइड से, इंडिया के साउथ साइड से, और दूसरा कहाँ से, साउथ ईस्ट साइड से एंटर हो जाता है, ठीक है, east direction and south east direction, deflecting from the east. East की तरह ये क्या होता है, ये डिफ्लेक्ट हो जाता है। डिफ्लेक्ट क्यों हो जाता है? Splits into two branches due to the presence of Himalaya. और ये बे ऑफ बंगाल ब्रांच भी दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है, स्प्लिट हो जाता है हिमालय के प्रेजेंस से। One branch enters the Punjab plains, एक ब्रांच जो होता है इसका ये पंजाब प्लेन्स में आ जाता है। After crossing through the plains, जब ये प्लेन्स को क्रॉस कर लेता है उसके बाद क्या करता है, ये पंजाब प्लेन्स में आ जाता है। उसके बाद क्या होता है, and another branch enters the Brahmaputra plains, दूसरा ब्रांच ब्रह्मपुत्रा प्लेन्स में, and provides a significant amount of rainfall in the north eastern region. अब देखो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में रेनफॉल होती है, लेकिन किसकी वजह से, आपको बोलना है बे ऑफ बंगाल ब्रांच मतलब साउथ वेस्ट मानसून की वजह से। मैं आपको अब मैप पे दिखाता हूँ सो that आपको ये पूरा समझ में आ जाएगा। अब देखो यहाँ पर, ठीक है, हाँ ये देखो क्या होता है ना, ये क्या बोलते हैं, बे ऑफ बंगाल ब्रांच इस तरीके से आ जाता है, इस तरीके से आ जाता है, ठीक है, बे ऑफ बंगाल ब्रांच, और ये कहाँ चला जाता है, आसाम प्लेन्स तक चला जाता है। फिर क्या होता है, हिमालय से मिल जाता है, हिमालय से मिलने के बाद क्या हो जाता है, एक चला जाता है पंजाब प्लेन्स तक चला जाता है, ये मैंने आपको बताया, ठीक है। दूसरा क्या होता है, जो नॉर्दर्न प्लेन्स की बात करेंगे वहां पर हमें रेनफॉल देता है। तो दो ब्रांच में डिवाइड होता है, एक होता है जब इंडिया में एंटर होता है तो दो पार्ट्स में डिवाइड होता है, एक तो आपको बोलना एक पंजाब प्लेन्स तक चला जाता है और होता है दूसरा नॉर्दर्न प्लेन्स तक, और पूरे प्लेन्स को क्या देता है, बारिश देता है, और जिसकी वजह से क्लाइमेट कंडीशन वहां की देखने को हमें मिल रहा है। बस यहाँ पर यही पॉइंट एक समझना था जो आपको इंपॉर्टेंट था, ठीक है। उसके बाद ये हो गया ब्रह्मपुत्र, ठीक है। One branch enters the Punjab plains after crossing through the plains and another branch enters the Brahmaputra plains, sorry Brahmaputra plains तक चला जाता है, provides a significant rainfall to the north eastern region. और जो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन जो है, ये वाला रीजन जो है, इसको क्या देता है, ये पूरा एक अच्छा सा रेनफॉल देता है बे ऑफ बंगाल पर। क्वेश्चन आ जाएगा कि ब्रह्मपुत्रा रीजन, ब्रह्मपुत्रा प्लेन्स और पंजाब प्लेन्स में बारिश देखने को मिल रही है, किसकी वजह से, आपको बोले because of the Bay of Bengal branch. आपको बोला जाएगा कि जो वेस्ट कोस्ट की बात करेंगे वहां पर रेनफॉल देखने को मिले किसकी वजह से, आपको बोलना वेस्ट कोस्ट जो है कर्नाटक और केरला, वहां पर अरेबियन सी ब्रांच का एक पार्ट है। तो फिर पूछा जाएगा अच्छा बोलो बॉम्बे कोस्ट में जो रेनफॉल देखने को मिला वो किसकी वजह से, आपको बोलना because of the Arabian Sea branch. फिर बोला जाएगा छोटा नागपुर प्लेटो, आपको बोला अरेबियन सी ब्रांच। फिर बोला जाएगा कच्छ रीजन में, आपको बोला अरेबियन सी ब्रांच। फिर बोला जाएगा कि गंगा प्लेन्स की बात, गंगा प्लेन्स देखो, गंगा प्लेन्स की बात आपको बोलना है सर गंगा प्लेन्स में क्या होता है, आपको बोलना है गंगा प्लेन्स में क्या होता है, बे Arabian Sea branch. Brahmaputra plains की बात करेंगे कौन सा होता है, आपको बोलना है बे ऑफ बंगाल ब्रांच। आपको बोला जाएगा कि पंजाब प्लेन्स की बात करेंगे, आपको बोलना है बे ऑफ बंगाल ब्रांच। देखो गंगा प्लेन्स, ब्रह्मपुत्र प्लेन्स और पंजाब प्लेन्स किस तरीके से एक इंटरप्रिटेशन आप कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर बे ऑफ बंगाल ब्रांच में मैंने ब्रह्मपुत्र प्लेन्स की बात की मैंने और पंजाब प्लेन्स की बात की मैंने, लेकिन अगर आप एक सेकंड रुको, कौन सा था अरेबियन सी ब्रांच, लेकिन गंगा प्लेन्स की बात करोगे तो गंगा प्लेन्स में कौन सा होता है, आपको बोलना है वो होता है अरेबियन सी ब्रांच, वहां पर देखने को मिल रहा है। ये इंटरप्रिटेशन इस तरीके से आप कर सकते हैं इसको, ठीक है। और ये मैंने आपको दिखाया भी था। सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट जून की लाइन आप देख सकते हो, पहले पहले जून फर्स्ट जून वाली लाइन आप देख सकते हो, उसके बाद फिफ्थ जून वाली लाइन देख सकते हो आप, ठीक है। उसके बाद जो होता है उसके बाद आप देख सकते हो टेंथ जून वाली लाइन यहाँ पर आप इस तरीके से देख सकते हो। उसके बाद देखो फिफ्टींथ जून गल्फ की साइड से चला, गुजरात के साइड से चला जाता है, गल्फ के साइड से। उसके बाद देखो कि चार जुलाई की बात करेंगे, फिफ्टींथ जुलाई की बात करेंगे, ठीक है। यहाँ पर फाइव जून की फिर से हम बात करें, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं इस तरीके से, <clears throat> ठीक है। ये आपको आई हो समझ आएगा। और यहाँ पर देखो यहाँ पर भी चला जाता है, म्यांमार के साइड में चला जाता है। ये तो हो गए ईस्ट कोस्ट तक, यहाँ पर आ गए हम, हाँ। उसके बाद both the meets at both meet at the Ganga plains in the north western part and receive significant amount of rainfall. Western coastal receives through, हाँ यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट जो है ये आपको याद रखना है ये वाला point, western coast receives through orographic rainfall. West coast जो होता है, याद रखो वेस्ट कोस्ट जो होता है वहां पर कौन सा रेनफॉल होता है, आपको बोलना है ओरोग्राफिक रेनफॉल। मैंने पहले बोला था जब एक माउंटेन होता है, एक बैरियर होता है, उसकी वजह से जो रेनफॉल आ जाएगा उसको बोलते हैं ओरोग्राफिक रेनफॉल। तो ये वेस्ट कोस्ट की बात करें, west coast receives through orographic rainfall as the moist bearing winds rise in the Western Ghats and provides plenty of rainfall in a short duration. देखो क्या होता है, यहाँ पर मैं इंडिया बनाता हूँ, यहाँ पर मैंने वेस्टर्न घाट्स बना लिया, यहाँ पर मैंने वेस्टर्न घाट, वेस्टर्न घाट्स और ईस्टर्न घाट्स होते हैं। तो western part of Western Ghats में क्या होता है, यहाँ पर क्या होता है, हिल्स होते हैं, और यहाँ पर पानी क्या होता है, सॉरी विंड्स क्या होते हैं, वो विंड्स राइज होना शुरू हो जाते हैं और वहाँ पर रेनफॉल जो होता है उसको बोलते हैं ओरोग्राफिक रेनफॉल। याद रखो वेस्ट किस कोस्ट में आपको ओरोग्राफिक रेनफॉल देखने को मिला, आपको बोलना है वेस्टर्न घाट्स में, वेस्ट कोस्ट में क्या देखने को मिल रहा है, ओरोग्राफिक रेनफॉल मिल रहा है, और ये काफी रेनफॉल होता है शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ टाइम तक। लेकिन अगर हम ईस्टर्न घाट्स की बात करें, क्योंकि ये तो वेस्टर्न घाट्स हो गया, ठीक है, ये तो वेस्टर्न घाट्स हो गए, लेकिन अगर हम ईस्टर्न घाट्स की बात करेंगे, ठीक है, ईस्टर्न घाट्स की बात करें तो यहाँ पर as the Eastern Ghats lie parallel to the Bay of Bengal branch of monsoons, Bay of Bengal branch of monsoon winds, monsoon winds, it does not receive much rainfall through the southwest monsoon winds, especially in the southeastern coast and also due to the location of rain shadow region. Thus the eastern coast rainfall dry summer. याद रखो क्वेश्चन ये पूछा जाएगा, मैं फिर से मैप बना रहा हूँ, ये हो गया वेस्ट कोस्ट, ये हो गया वेस्ट कोस्ट, ये तो सबको पता है, और ये वाला पोर्शन हो गया ईस्ट कोस्ट, इसलिए आपको पता होना चाहिए था ईस्ट कोस्ट और वेस्ट कोस्ट किस तरीके से इंपॉर्टेंट है। ये हो गया ईस्ट कोस्ट, ये हो गया ईस्ट कोस्ट, ये हो गया वेस्ट कोस्ट। लेकिन होता क्या है, जब साउथ वेस्ट मानसून आ जाता है, जो ईस्ट कोस्ट जो वेस्ट कोस्ट जो होता है, यहाँ पर जो रेनफॉल आपको देखने को मिलेगा, आपको बोलना है वेस्ट कोस्ट में वेस्टर्न घाट्स में क्या देखने को मिल रहा है, आपको बोलना है यहाँ पर ओरोग्राफिक रेनफॉल देखने को मिलेगा, ओरोग्राफिक रेनफॉल। ये आपको पता है, क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ईस्ट कोस्ट में या वेस्ट कोस्ट में रेनफॉल होती है, आपको बोलना है वेस्ट कोस्ट जो होता है वहां पर रेनफॉल होती है, लेकिन कौन सी रेनफॉल होती है आपको बोलना है वहां पर रेनफॉल जो होता है वो ओरोग्राफिक रेनफॉल है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए इंपॉर्टेंट है। फिर पूछा जाएगा अच्छा फिर बताओ ईस्ट कोस्ट में क्या होता है, आपको बोलना है सर जो बे ऑफ बंगाल ब्रांच आ जाता है वो परलली चला जाता है, किसको, कोस्ट से परलल चला जाता है, ऐसे ऐसे चला जाता है, परलली चला जाता है, जिसकी वजह से ईस्ट कोस्ट में कोई भी रेनफॉल नहीं होती है समर में। क्वेश्चन आ जाएगा कि समर में ईस्ट कोस्ट में रेनफॉल होता है, आपको बोलना नहीं समर सीजन में ईस्ट कोस्ट पूरा ड्राई रहता है, याद रखो ईस्ट कोस्ट पूरा ड्राई रहता है। आपको पूछा जाएगा ऐसा क्यों होता है, अगर वहां पर बे ऑफ बंगाल ब्रांच तो चला जाता है लेकिन ड्राई क्यों रहता है, आपको बोलना है बे ऑफ बंगाल तो चला जाता है सर, लेकिन एक प्रॉब्लम है वहां पर, वो बे ऑफ बंगाल ब्रांच पैरेलली जाता है, ये इसको हिट कोस्ट को नहीं करता है, ये पैरेलली चला जाता है, जिसकी वजह से ईस्टर्न पार्ट समर में ड्राई रहता है। बस ये यहाँ पर याद रखना है, यहाँ पर यही लिखा है यहाँ पर, ठीक है। South east, south eastern coast, south east coast की बात करें, and also due to the location of the rain shadow region this eastern coast remains dry during the summer season. और ये रेन शैडो रीजन होता है जहां पर रेन नहीं होती है, और ये पोर्शन जो रहता है ये रहता है ड्राई समर के टाइम पे। दिस ब्रांच, हाँ यहाँ पर लिखा है दिस ब्रांच, कौन सा Bay of Bengal branch, this branch after hitting the north eastern north east provides orographic and deflects towards the western part of the country along the Ganga plains due to which position due to the position of Himalayas which obstruct the northwestern winds towards the, ये हो गया। बोला जाता है ये ब्रांच जो है ये क्या करता है, ये नॉर्थ ईस्ट को हिट करता है, याद रखो ये ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया, ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया। ये बे ऑफ बंगाल ब्रांच किसको हिट करता है, आपको बोलना है ये हिट करता है नॉर्थ ईस्ट को, तो ये ऐसे ऐसे जाता है ईस्ट कोस्ट को पैरेलली जाता है, लेकिन हिट किसको करता है, आपको बोलना है नॉर्थ ईस्ट को हिट करता है, जिसकी वजह से क्या होता है यहाँ पर भी ओरोग्राफिक रेनफॉल देखने को मिलेगा। और फिर ये क्या होता है, यहाँ से आकर डिफ्लेक्ट हो जाता है, ऐसे आना शुरू हो जाता है। देखो कहाँ से चला गया था, ये चला गया था इस डायरेक्शन में चला गया था, ईस्ट कोस्ट को पैरेलली चला गया, ईस्ट कोस्ट में कोई पानी नहीं है। फिर क्या हो गया, फिर डिफ्लेक्ट होना शुरू हो गया, डिफ्लेक्ट होना शुरू हो गया तो क्या हो गया, तो ये वहां पहुंच गया कहां पर, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में। नॉर्थ ईस्टर्न रीजन को, नॉर्थ ईस्ट पार्ट को हिट करने लगा। नॉर्थ ईस्ट पार्ट को हिट करने के बाद क्या हो गया, ये इस तरीके से मूव करना शुरू कर गया कर गया और फिर कहां तक पहुंच गया ये हमें देखना है, ठीक है। Orographic and country along the Ganga plains due to which due to the position of Himalayas, Himalayas की पोजीशन की वजह से ये चीजें हो जाती हैं। Which obstruct the north west movement of the wind system, जो नॉर्थ वेस्ट मूवमेंट जो होते हैं विंड्स का उसको रोक देता है, north west movement of winds को रोक देता है, ठीक है।
ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये नॉर्थ है, ये साउथ है। नॉर्थ वेस्ट विंड सिस्टम को क्या करता है, स्टॉप कर देता है। ये आपको याद रखना है। The rainfall gets decreased from east to west in the eastern side and from west to east in the west coast of the country. याद रखो क्या होता है, देखो क्या होता है रेनफॉल का, क्या होता है, रेनफॉल डिक्रीज होता है ईस्ट से वेस्ट कोस्ट की तरफ। <clears throat> ठीक है, ऐसे देखो जब बे ऑफ बंगाल ब्रांच आता है तो इस तरीके से आ जाता है। तो यहाँ पर अब देखो क्या होता है, इस साइड से जब बे ऑफ बंगाल ब्रांच इस तरीके से आ जाता है तो यहाँ से जब आप ईस्ट, ये ईस्ट कोस्ट है, ये क्या हो गई वेस्ट कोस्ट, जब ईस्ट कोस्ट से वेस्ट कोस्ट की तरफ आ जाते हो, बे ऑफ बंगाल ब्रांच की बात करें तो रेनफॉल क्या होता है, आपको बोलना है ईस्ट से वेस्ट कोस्ट की तरफ आ जाते हो तो रेनफॉल डिक्रीज हो जाता है, याद रखो, क्योंकि बे ऑफ बंगाल ब्रांच यहाँ तो पैरेलल जाता है, लेकिन पूरा पानी कहाँ डाल देता है, यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट की बात करें यहाँ पर, फिर जब वेस्ट की तरफ आ जाता है तो रेनफॉल क्या होता है, डिक्रीज होता है। ये लिखा है the rainfall decreases from east to west in the eastern side, कहां पर, ईस्टर्न साइड की तरफ, इस साइड की बात करें जब इस तरीके से आ जाता है, and from west to east in the west coast, लेकिन वेस्ट टू ईस्ट जैसे यहाँ पर ये मैं बोल रहा हूं, यहाँ पर जब बारिश आ जाती है, इस कोस्ट में जब बारिश आ जाती है, यहाँ पर कोस्ट पे बारिश आ जाती है तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा बारिश होती है, और वही विंड जब आगे मूव करना शुरू कर देते, आगे मूव करना शुरू, ईस्ट की तरफ आना शुरू हो जाते हैं, तो जब वेस्ट <clears throat> जब वेस्ट की साइड विंड्स आना शुरू हो जाते हैं तो यहाँ पर रेनफॉल सबसे ज़्यादा होता है, और जब वही विंड्स ईस्ट की तरफ मूव करना शुरू कर देते हैं तो रेनफॉल क्या होता है, कम होता जा रहा है। ये आपको समझ में आएगा, इसका मतलब west to east rainfall decrease होता है। लेकिन जब बे ऑफ बंगाल ब्रांच को लेकर आएंगे, ये यहाँ पर ईस्ट कोस्ट को यहाँ पर हिट किया, नॉर्थ ईस्ट को सबसे ज्यादा रेनफॉल होती है, फिर जब वो आगे मूव करना शुरू कर देता है, वेस्ट की तरफ मूव करना शुरू कर देता है, रेनफॉल क्या होती है, डिक्रीज होती है। ये आपको की वर्ड आपको याद रखना है। आपको बोलना है ईस्टर्न साइड से, ईस्टर्न साइड से, ईस्ट साइड से क्या होता है, आपको बोलना है ईस्टर्न साइड से होता है, ईस्ट से वेस्ट की तरफ रेनफॉल डिक्रीज होता है। लेकिन अगर हम वेस्टर्न साइड की बात करेंगे, ठीक है, ईस्ट से वेस्ट की तरफ रेनफॉल क्या होता है, इंक्रीज होता है। ये दो की पॉइंट्स है जो मैंने आपको बताया, ठीक है। एक और है यहाँ पर जिसको बोला जाता है ब्रेक्स इन मानसून, और इसको मैं आज रैप अप करूंगा यहाँ पर ही, कल हम कंप्लीट करेंगे इसको पूरा। फिर नेक्स्ट परसों या तो वर्ल्ड ज्योग्राफी पे जाऊंगा या तो आर्ट एंड कल्चर पे जाऊंगा मैं, या कम्युनिकेशन पे, देखते हैं क्या होगा। Breaks in monsoon, breaks in monsoon का मतलब क्या होता है, in the period of south west monsoon there will be a break in the rainfall for a few days और weeks. The main reason for this break is the fluctuations of monsoon trough and ITCZ in the northern part and reduces the frequency of moist laden winds in the mainland, and also due to parallel path of the winds in the west coast, ठीक है, curbs the rainfall in that region for a weeks। यहाँ पर देखो मानसून ब्रेक का मतलब क्या होता है, ध्यान से समझो। जैसे यहाँ पर आज कोई सपोज आप समझो कि 10 जून है, 10 जून को यहाँ पर बारिश हो रही है, ठीक है, बारिश हो रही है, बात समझ में आ रही है? बारिश हो रही है लेकिन मानसून आ रहा है और बारिश हो रही है, लेकिन क्या हो रहा है फिर कुछ दस दिन के बाद, दस, दस दिन के बाद, मतलब दस जून के बाद पंद्रह जून हो गए, सिक्सटीन जून हो गए, सेवनटीन जून हो गए, कोई रेनफॉल नहीं देखने को मिल रहा है, कोई मानसून देखने को नहीं मिल रहा है। इसको बोला जाता है ब्रेक इन मानसून। याद रखना ये एक ऐसा पीरियड होता है जिसमें क्या होता है, in the period of south west monsoon, south west monsoon के टाइम पे क्या होता है, रेनफॉल जो होता है वो रुक जाता है, वो ब्रेक करता है कुछ टाइम तक, कुछ दिनों तक या कुछ वीक तक। अगर पाँच जून को यहाँ पर बारिश हो गई थी, अब पंद्रह जून तक यहाँ पर लोग वेट कर रहे हैं कि बारिश हो रही हो जाएगी हो जाएगी, लेकिन पाँच जून तो हो गया, लेकिन पंद्रह जून भी हो गया, बीस जून भी हो गया, बारिश ही नहीं हो रही है। और जब मानसून के बाद बीच में जो ब्रेक्स आपको देखने को मिल रहे हैं उसको बोला जाता है मानसून ब्रेक देखने को मिल रहा है। क्वेश्चन है कि सर ये मानसून ब्रेक का रीजन फिर क्या है, आपको बोलना है the main reason for this break is fluctuations of monsoon trough. ये I T C Z का फ्लक्चुएशंस की वजह से ये मानसून ब्रेक देखने को मिल रहा है, क्योंकि मैंने पहले ही बोला था main reason I T C Z क्या करता है, I T C Z क्या करते हैं, जो भी विंड्स आ जाते हैं वो वहां पर कन्वर्ज हो जाते हैं, वो एक लो प्रेशर ट्रफ होता है जिसकी वजह से हाई प्रेशर से विंड्स आ जाते हैं और लो प्रेशर में चले जाते हैं और बारिश होना शुरू हो जाती है, साउथ वेस्ट मानसून चलना शुरू हो जाता है। लेकिन जब मानसून ट्रफ में कुछ इश्यूज आ जाते हैं, आप ये बोल सकते हैं फ्लक्चुएशंस आ जाते हैं मानसून ट्रफ में, या I T C Z कहाँ पर, जो नॉर्थ हेमिस्फीयर में है, नॉर्दर्न पार्ट में है, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है, जो मॉइस्चर कंटेंट जो होता है, जो रेनफॉल जो होता है वो क्या होता है, वो रिड्यूस हो जाता है, वो खत्म हो जाता है, वो रुक जाता है कहाँ पर, लैंड के ऊपर। ये आपको समझ आ रहा होगा कि किसकी वजह से। क्वेश्चन आ जाएगा, monsoon trough occurs, sorry breaks in monsoon occurs because of, option दिया होगा because of fluctuations of I T C Z, ठीक है, आपको उसको टिक करना है because of the fluctuations of the I T C Z, या जिसको बोला जाता है because of the fluctuations of the monsoon trough, जो कि नॉर्थ इंडिया में होता है, जो कि मेन लैंड के ऊपर होता है इंडिया के, जिसकी वजह से फ्लक्चुएशंस देखने को मिल रहे हैं और उन फ्लक्चुएशंस का इंपैक्ट ये देखने को मिल रहा है, जो मॉइस्चर जो होता है, मॉइस्चर देखने को नहीं मिल रहा है मेन लैंड के ऊपर, मतलब रेनफॉल देखने को नहीं मिल रहा है। ये आपको याद रखना। Also the also due to parallel path of wind in the west coast curbs the rainfall in that region for few weeks. और जो क्या होता है, कुछ पार्ट तक क्या होता है, विंड जो होते हैं वेस्ट कोस्ट में क्या होती है, ये पैरेलली चली जाते हैं। कुछ पार्ट तक क्या होती है, विंड्स वेस्ट कोस्ट में पैरेलली चले जाते हैं। जब पैरेलली, जब यहाँ पर ईस्ट कोस्ट में पैरेलली जाता था तो यहाँ पर भी रेनफॉल नहीं होता था, लेकिन कुछ पोर कुछ टाइम तक क्या होता है, जो ये वेस्ट कोस्ट में जो विंड चली जाते हैं वो पैरेलली ट्रेवल करना शुरू कर देती है और उसकी वजह से भी क्या होता है, यहाँ पर रेनफॉल देखने को, जब ये मूव ही नहीं करता इस साइड में यहाँ पर, तो बारिश कहाँ से होगी, तो जब ये पैरेलली मूव करना शुरू कर देगा तो उस हिसाब से अरे बात समझ, तो आपको क्या देखने को मिलेगा, बारिश देखने को नहीं मिल रही, इसको बोलते हैं मानसून ब्रेक। आ, आपको बर्स्ट समझ आया होगा, सडन फॉल जो होता है रेनफॉल का होता है आफ्टर प्री मानसून। आपको मानसून ट्रफ भी समझ आया होगा, आपको ब्रेक्स इन मानसून भी समझ आया होगा, ठीक है।
कल हम क्या करेंगे, कल हम रिट्रीट को कंप्लीट करेंगे और कुछ concepts El Nino southern oscillations क्या होता है, ठीक है, इंडियन ओशन डायपोल क्या होता है, पॉजिटिव इंडियन ओशन डायपोल क्या होता है, नेगेटिव इंडियन ओशन डायपोल क्या होता है, कोपन्स क्लासिफिकेशन क्या होता है, और आपका जो है ये आपका कंप्लीट हो जाएगा कल इंशाअल्लाह। परसों जो हम या तो मैं वर्ल्ड ज्योग्राफी पे जाऊँ, या तो मैं कम्युनिकेशन पे जाऊँ, और या तो मैं जाऊँगा, या तो मैं जाऊँगा किसके ऊपर, उसके बाद क्या बच रहा है आपको, या तो मैं आर्ट एंड कल्चर। लेकिन मेरा कहन, मेरा यही आइडिया है कि वर्ल्ड ज्योग्राफी पे ही, क्योंकि कम्युनिकेशन में उतना ज़्यादा आएगा भी नहीं, उसमें छोटा सा है, बहुत कम है कम्युनिकेशन में पढ़ने लायक, वो मैं वैसे भी कराऊंगा, लेकिन वर्ल्ड ज्योग्राफी को हमें टाइम लगेगा। वर्ल्ड ज्योग्राफी हमें कॉन्टिनेंट के हिसाब से पढ़ना है, वहाँ पर गल्फ वल्फ स्ट्रेट विट्रेट सारे एक चीज़ देखने का हमें मिलेगा, ठीक है। तो हर एक चीज़ हम देखेंगे कल इंशाल्लाह। कल नहीं, ये ये कंप्लीट करने के बाद, क्लाइमेट को कंप्लीट करने के बाद मैं मूव करूंगा वर्ल्ड ज्योग्राफी की मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि वर्ल्ड ज्योग्राफी से क्वेश्चंस आपको केस में भी पूछा जाएगा और इसमें पूछा जाएगा। Thank you so much for watching. मैं कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट्स मेंशन करूँगा आपको ये सेशन कैसा लगा, ठीक है। बाकी हम इंशाल्लाह कल करेंगे। Thank you so much for watching me.